दोस्तों, स्वागत है आपका। आज मैं आपको सुनाऊंगी एक जबरदस्त थ्रिलर मिस्ट्री और सस्पेंस से भरी कहानी। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं चैनल पर ऐसी ही कहानियां लेकर आती रहती हूं। और चैनल का बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। कभी कभी कर्नल विनोद छुट्टियों में फोर टाइगर्स को भयानक जंगलों और ऐसे पहाड़ों की सैर पर ले जाते थे, जहां अच्छे से अच्छे शिकारी भी जाने से थर्राते थे। कर्नल विनोद हमेशा यही चाहते थे कि फोर टाइगर्स अभी से खतरों से खेलने के आदी बने, निडर और बहादुर बने, मतलब ये कि शेर के बच्चे बने, ऐसे शेर बच्चे जो बड़ी से बड़ी मुसीबत आने पर उससे हंसते हंसते टकरा जाए। वो ये भी चाहते थे कि फोर टाइगर्स गरीबों और बेसहारा लोगों के मददगार बने और डाकू, जालसाज, ठग, लुटेरे, तस्कर और ऐसे ही दूसरे अपराधियों पर बिजली की तरह टूट पड़े और उन्हें कानून के हवाले कर दे। कर्नल विनोद फोर टाइगर्स को हमेशा यही सीख देते थे कि हर नागरिक का कर्तव्य कानून की मदद करना है, ताकि समाज में अमन चैन बना रहे, सब सुख से जी सके और चैन की नींद सो सके। फोर टाइगर्स यानी टाइगर, मोहित, डॉली और सोनल, चार निडर बहादुर और जासूस बच्चे जो कर्नल विनोद के सपने को साकार करने में कोई कसर नहीं छोड़ते थे। उनके कारनामे सुनकर घरों में माँ बाप अपने शरारती और बिगड़े बच्चों को उनका उदाहरण देते हुए कहते, फोर टाइगर्स की तरह बनो, दुनिया में नाम कमाओ। सचमुच फोर टाइगर्स की बड़ी धाक थी। उनके फोटो, नाम और कारनामे न जाने कितनी बार अखबारों में छप चुके थे। बड़े बड़े अफसर उन्हें प्यार और सम्मान देते थे। कहीं जाते तो कुर्सी पर अपने पास बैठाते। एसपी गिरीश का चेहरा उन्हें देखते ही खिल जाता था, जबकि इंस्पेक्टर सुधीर की त्योरियों पर बल पड़ जाते। असल में इंस्पेक्टर चारों जासूस बच्चों से बहुत जलता था, क्योंकि कई केसों में ये बच्चे बाजी मार ले गए थे और इंस्पेक्टर सुधीर मुंह ताकता रह गया था। झुंझलाकर वो कह उठता था, बाई फॉडोर। एक दिन हत्थे चढ़ गए तो इन नन्हे जासूसों की टोली को वो मजा चखाऊंगा कि हमेशा के लिए पुलिस के मामलों में टांग अड़ाना भूल जाएंगे। अंकल, बाय फॉडोर आप क्या करेंगे? सोनल उनकी नकल उतारते हुए अपनी हंसी दबाकर कहती थी।
सबको अंदर कर दूंगा, इंस्पेक्टर सुधीर चीख कर कहता। किसके अंदर अंकल? डॉली शरारत से बाज नहीं आती। हवालात में, जेल में, समझे? भाग जाओ यहां से, मेरा सिर मत खाओ, वरना। वो क्रोध में हाफने लगता था। वरना क्या करेंगे अंकल? डॉली मुस्कुराते हुए पूछती। वरना वरना अपना सिर फोड़ लूंगा, वो तिल मिलाकर कहता और फिर चीखता, दीवान सिंह। जी हुजूर, कांस्टेबल दीवान सिंह आकर सैल्यूट मारता। इन चारों को बंद कर दूं सरकार? नहीं, इन्हें जीप में डालकर इनके घर छोड़ाओ और कर्नल साहब को बोलना बहुत तंग करते हैं। वो हाफता हुआ अपनी कुर्सी छोड़कर उठ खड़ा होता था। थैंक यू अंकल, हम भी यही चाहते थे कि टैक्सी में क्यों पैसा बर्बाद किया जाए, टाइगर कहता। फिर चारों बाहर आकर जीप में लद जाते। इंस्पेक्टर सुधीर उनका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाता था, क्योंकि एसपी उन्हें बहुत चाहते थे। चारों की हर अदा, हर बात उन्हें पसंद थी। उनका मन था कि ये बच्चे बड़े होकर खुफिया विभागों में जाएं और ऊंचाइयों को छुएं। टाइगर यानी अविनाश, फोर टाइगर्स टोली का मुखिया था वो। मेकअप करने में माहिर, जूडो में तेज तर्रार, लंबा तगड़ा, उम्र चौदह साल। ये नन्हा जासूस जब जूडो के दाव पेच दिखाता तो भारी भरकम पहलवान नुमा अपराधी भी उसके सामने टिक नहीं पाते थे। वो हर समय सोचता रहता। वो टोली के शेष तीनों सदस्यों के साथ बैठकर योजना बनाता और तब समझो कि अपराधियों की शामत आ गई। तीनों साथी टाइगर की हर बात मानते और उस पर अमल करते, क्योंकि वो उनका चीफ जो था और था सबसे होशियार, चुस्त चालाक। सोनपुर का पहाड़ बड़ा भयानक था ये पहाड़ी जंगल। घनेरे पेड़ों, झाड़ झंखाड़ और ऊंची पूरी झाड़ियों से भरा जंगल था वो। डाकू और भयंकर जंगली जानवरों का हमेशा खतरा रहता। कोई सूरमा भी वहां जाने से पहले दस बार जरूर सोचता होगा। लेकिन कर्नल विनोद वो भला कब मानने वाले थे। खतरों से खेलना उनका शौक था। सबने मना किया कि बच्चों को मत ले जाओ, पता नहीं कब क्या हो जाए। टाइगर की मम्मी ने तो कर्नल साहब से अच्छी खासी लड़ाई भी कर डाली, जबकि वो जानती थी कि उनके पति मन से जो ठान लेते हैं उससे पीछे नहीं हटते। मैं कुछ नहीं जानती, अगर बच्चों को कुछ हो तो समझो जान दे दूंगी अपनी, मम्मी ने बौखलाकर कहा था। एक जोरदार ठहाका लगाया था कर्नल विनोद ने। मेरी जान निकली पड़ी है और तुम हंस रहे हो। वो बुरी तरह झुंझला उठी थी। देखना, अगर बच्चों को कुछ हो गया तो तुम्हें अपना मुंह भी नहीं दिखाऊंगा। कर्नल विनोद हंसते रहे थे।
आगे कुछ भी कहना बेकार था। उन्हें मालूम था अधिक बहस का कोई नतीजा नहीं निकलेगा, इसलिए चुपचाप उनकी तैयारियों में सहायता करने लगी थी। तैयारियां पूरी हो गई थी। कर्नल विनोद के पास अपनी स्टेन गन थी। टाइगर ने उनका रिवॉल्वर अपने पास रखा था। एनसीसी की वर्दी में था। पी के पी कैप और होलेस्टर में रखे रिवॉल्वर ने सचमुच उसे पुलिस कप्तान की तरह जचा दिया था। मोहित, सोनल और डॉली के पास अपनी अपनी एयर गनें थी। कुछ छुरियां, चाकू और मजबूत रस्सियां भी ले ली थी। एक तांत का बना हुआ जाल और दो टेंट भी थे उनके पास। दूरबीन, कैमरा और दूसरी आवश्यक चीजों के अलावा एक सप्ताह के लिए खाने पीने का सामान भी था। टाइगर अपना मेकअप का किट लेना भी नहीं भूला था। बाई फॉडोर टाइगर भैया, जंगल में मेकअप के सामान का क्या करोगे? सोनल हमेशा की तरह इंस्पेक्टर सुधीर की नकल उतारते हुए बोली थी। खूंखार डाकू का भेस बनाकर जानवरों को डराएंगे टाइगर भैया, डॉली ने हंसते हुए कहा था। नहीं, बल्कि शेर का भेस बनाकर जानवरों के राजा बनने का इरादा होगा, मोहित भी हंस पड़ा था। चुप करो सब लोग, टाइगर ने झिड़का। चलने का टाइम हो गया है और तुम सबको दिल लगी सोच रही है। अभी डैडी छड़ी लेकर आ गए तो, टाइगर ने कहा था। अरे बाप रे, तीनों के मुंह से निकला था और वे अपना अपना किट संभाल कर बाहर की तरफ भाग लिए थे। बाहर जीप में बैठे कर्नल विनोद इंतजार कर रहे थे। बच्चों का देर करना उन्हें सचमुच बुरा लग रहा था। जीप में वे बनखेड़ा तक आए थे। यहाँ पहाड़ की चढ़ाई शुरू होती थी। जीप का कोई रास्ता नहीं था। ड्राइवर उन्हें उतार कर जीप लौटा ले गया। कर्नल विनोद ने घड़ी देखते हुए कहा, बच्चों, इस वक्त आठ बजे हैं। तीन घंटे तक हमें उबड़ खाबड़ रास्तों पर चलना होगा। तब जाकर ग्यारह बजे तक सोन मंदिर पहुंचेंगे। वहां पर एक छोटा सा समतल मैदान है जहां हम अपने टेंट गाड़ेंगे। तीन घंटे पैदल, सोनल ने सहमी हुई आवाज में कहा। अगर तुम लोगों की चाल सुस्त रही तो चार पांच घंटे भी लग सकते हैं। कर्नल विनोद मुस्कुराए और अपना पाइप सुलगाने लगे। टाइगर ने डिब्बा खोलकर सबको टॉफियां बांटी और कहा, मजा तो जब है कि जब हम शर्त बढ़कर चढ़ाई शुरू करें। जो सबसे पहले पहुंचे उसे हिटलरी की उपाधि दी जाए। क्यों daddy? Okay okay my son, colonel Vinod जोश में आ गए। लेकिन अंकल, हिलेरी तो मर्द था और हम लड़कियां हैं, डॉली ने शंका प्रकट की।
कोई बात नहीं, लड़कियों में से जो जीतेगा उसे बचेंद्री नाम से पुकारा जाएगा, कर्नल विनोद ने उसका उत्साह बढ़ाया। वही बचेंद्री पालन अंकल, जिसने पिछले साल माउंट एवरेस्ट की चोटी पर चढ़कर सारे संसार में नारी जाति का माथा गर्व से ऊंचा कर दिया, सोनल ने जानना चाहा। हाँ वही, कर्नल विनोद ने पाइप का धुआं निकालते हुए कहा। अंकल, चढ़ाई की दौड़ में हम एक दूसरे से काफी दूर दूर भी हो सकते हैं, ऐसे में कोई शेर डाकू मिल गया तो? मोहित ने परेशान से स्वर में कहा। तुम लोग चिंता मत करो, मैं बीस मिनट पहले यहां से चल दूंगा, तुम सबसे आगे आगे रहूंगा। बस तुम्हें इतना ध्यान रखना है कि भटक ना जाओ। मैंने जो नक्शा तुम्हें समझाया था वो खूब अच्छी तरह तुम्हारे दिमाग में होगा ना? कर्नल विनोद ने पूछा। यस सर, चारों ने एक साथ कहा और रेडियां बजाकर जोरदार सैल्यूट मारा। कर्नल विनोद हंसते हुए अपना किट उठाकर आगे बढ़ गए और बढ़ते बढ़ते ही बोले, अपनी अपनी घड़ियां देखते रहो, बीस मिनट बाद दौड़ शुरू। ओके सर, सबने एक साथ कहा और अपना अपना सामान पीठ पर लाद लिया। उनके हाथों में चढ़ाई के समय इस्तेमाल होने वाली छड़ियां भी थी, जिन्हें टिका टिका कर ऊपर चढ़ने में संतुलन बना रहता था। वो सब तैयार थे। बीस मिनट पूरे होते ही टाइगर ने सीटी बजाई और वे तेज तेज कदमों से ऊपर चढ़ने लगे। वो जानते थे कि अभी से दौड़ना शुरू कर दिया तो बहुत जल्द थक जाएंगे और हार जाएंगे। दौड़ का नियम भी यही है कि पहले धीरे धीरे भागो, फिर तेज और मंजिल करीब आते आते सारा जोर लगा दो। वो धीमी गति से चढ़ रहे थे, पर एक दूसरे से आगे निकलने की कोशिश भी कर रहे थे। आधे घंटे बाद ही उस रास्ते में घने वृक्षों का जंगल शुरू हो गया। दिन का समय था और आसमान पर सूरज चमक रहा था, इसलिए वृक्षों से छन छन कर रोशनी आ रही थी, जो उनके लिए काफी थी। डॉली थकने लगी थी, इसलिए हाफ रही थी, पर अपनी चाल को काबू में किए हुए थी। सोनल में अभी उत्साह शेष था, वो जीतने के लिए कमर कसे हुए थी। मोहित ने तो समझ लिया था कि बाजी वही जीतेगा, क्योंकि उनका फुर्तीला लीडर टाइगर सबसे पीछे था और टाइगर मंद मंद मुस्कुराता धीमे धीमे चढ़ रहा था। उसने तय कर लिया था कि वो दौड़ में शामिल नहीं रहेगा। जीत हार का फैसला इन तीनों में होना है। कर्नल विनोद ने चलते समय उसकी ओर आंख से एक इशारा किया था, जिसका मतलब था तुम्हें दौड़ में भाग नहीं लेना है, इनकी रक्षा के लिए पीछे रहोगे। और तभी टाइगर का हाथ होलेस्टर में रखे रिवॉल्वर पर चला गया। उसके डैडी ने उसे एक अच्छा निशानेबाज बना दिया था। एक बार तो इंस्पेक्टर सुधीर से उसकी ठन गई थी और उसने सचमुच इंस्पेक्टर को निशानेबाजी में हरा दिया था।
उस दिन से वो टाइगर से और भी जलने लगा था, क्योंकि उसकी हार एसपी साहब के सामने हुई थी और उन्होंने इंस्पेक्टर को बुरी तरह लथाड़ा था। वो डैडी के इशारे को ध्यान में रखकर ही चढ़ाई तय कर रहा था। अभी उन्हें चढ़ाई पर कदम डालते करते एक ही घंटा हुआ होगा, तभी एक गोली छूटने की आवाज़ आई। फिर एक और गोली और तेज गुरगुराहट भरी चीख। दम से किसी के गिरने और लुढ़कते हुए नीचे आने की आवाज़। चारों अपनी अपनी जगह थम गए। टाइगर होलेस्टर से रिवॉल्वर निकाल तेज़ी से आगे झपटा। देखते ही देखते वो उन सबसे आगे दौड़ गया। रुक जाओ टाइगर भैया, आगे खतरा लगता है, डॉली ज़ोर से चीखी। तभी टाइगर ने कुछ सोचा और पलटकर मुस्कुराते हुए बोला, खतरा टल चुका है। कैसे? मोहित ने हाफते हुए पूछा। ये आवाज़ चेन गन से निकली गोली की थी और चेन गन डैडी के पास है, वो बोला। और वो धम से गिरने की आवाज़ सोनल ने डरे हुए अंदाज में पूछा। तुम सबने एक गुरगुराहट भरी चीख भी सुनी थी। वो जेम्स बॉन्ड वाले स्टाइल में कमर पर हाथ रखे खड़ा था। हाँ हाँ सुनी थी, सब एक साथ चिल्लाए। वो कोई जंगली जानवर रहा होगा जिसे डैडी ने मार गिराया, उसने अपनी सूझबूझ पर सीना फुलाते हुए कहा। तीनों को तसल्ली हो गई। टाइगर ने उन्हें आगे बढ़ने के लिए कहा, पर ऐसा कैसे हो सकता था? वे तो अभी तक अपने अपने स्थान पर खड़े थे और टाइगर सबसे आगे पहुँच चुका था। डॉली ने चिल्लाकर कहा, बेईमानी नहीं चलेगी टाइगर भैया। कैसी बेईमानी? टाइगर ने चौंक कर पूछा। आगे कैसे पहुँच गए? डॉली ने पूछा। ओ हाँ, उसने कहा और हंसता हुआ सबसे पीछे पहुंचकर खड़ा हो गया। ज़ोर से सीटी बजी और सब ऊपर की तरफ़ लपके। सोनल सबसे आगे थी, फिर मोहित और फिर डॉली। अब उनकी चाल में काफ़ी तेज़ी आ गई थी। अभी कुछ ही दूर गए होंगे कि सोनल की डरी डरी चीख निकल गई। वो पलटी और पीछे की तरफ़ भागने लगी। डॉली और मोहित फिर अपनी जगह ठिठक गए, लेकिन टाइगर आगे बढ़ता गया और सोनल के पास पहुँच उसे थाम लिया। क्या हुआ सोनल? उसने पूछा। चिची, वो कांपती आवाज़ में बोली। कहा? किधर? टाइगर ने पूछा। वो वो ऊपर झाड़ियों में, सोनल ने इशारा किया। टाइगर ने झट रिवॉल्वर निकाल लिया और सबको दूसरी तरफ़ झाड़ियों में छिप जाने का इशारा किया और स्वयं फुर्ती से एक पेड़ पर चढ़ गया। कंधे पर लटकी दूरबीन निकालकर आँखों से लगाई और उधर देखा जहाँ सोनल ने इशारा किया था। सचमुच वो एक चीता था। आँख उबली पड़ रही थी उसकी। चौंक उठा टाइगर। एक साथ तीन विचार उसके दिमाग में कौंधे। नंबर एक, बच्चों को इतना बड़ा करीब, इतना करीब होते हुए भी उसने हमला क्यों नहीं किया? नंबर दो, चीते का भयानक मुँह ज़मीन पर टिका हुआ क्यों है?
नंबर तीन, जहाँ चीता था, उस जगह की झाड़ियाँ अजीब अजीब तरह से दबी दबी सी क्यों थी? टाइगर ने अपनी कलाई घड़ी पर नज़र रखी और सोचा कि पाँच मिनट और देखा जाए। चीता हरकत करता है तो और पाँच मिनट गुजर गए। चीता जस का तस रहा। टाइगर ने बायां हाथ मुँह के दाईं तरफ़ लगाया और उल्लू की जैसी बोली, तीन बार बोली, जिसका मतलब था खतरा टल गया है, साथियों बाहर आ जाओ। टाइगर भैया, क्या चीता भाग गया? बाहर आकर मोहित ने पूछा। नहीं, वो वही है। टाइगर ने तेज़ी से पेड़ के नीचे उतर आया। डॉली और सोनल भी बाहर आ गई थी। डॉली ने सुना तो डर कर चीखी, तो फिर हमें क्यों बुलाया? इसलिए कि सचमुच खतरा टल गया है। लेकिन चीता, सोनल ने पूछना चाहा। वो मर चुका है। टाइगर ने ज़ोर से ठहाका लगाया और रिवॉल्वर होलेस्टर में रख लिया। सब हैरान थे, ये कैसे हुआ? तब टाइगर ने समझाया कि डैडी ने इसी पर फायर किया था। वो आवाज़ चेन गन की थी। चीते ने उन पर हमला नहीं किया। उसकी गर्दन ज़मीन पर टिकी थी और झाड़ियाँ इस तरह कुचली हुई थी जैसे कोई ऊपर से लुढ़कता हुआ आया हो। बस इन्हीं बातों से टाइगर ने समझ लिया कि चीता मर चुका है। अभी तो उसके मरने जीने की खबर ही नहीं, मोहित ने शंका व्यक्त की। क्या पता वो ज़िंदा हो, डॉली ने कहा। और उछलकर हम पर हमला कर बैठे, सोनल बोली। देखो, अगर तुम लोगों को जीतना है तो मुझसे आगे जाओ, नहीं तो मैं जाता हूँ, टाइगर गुस्से से चिल्लाया। न न, नहीं, हम हम जाते हैं। सबके मुँह से डरी डरी आवाज़ें निकली और अपनी अपनी छोड़ी हुई जगहों पर पहुँच गए। टाइगर ने सीटी बजाई और सब दौड़ पड़े। इस बार उनकी चाल पहले से दुगनी हो चुकी थी। वो जल्दी जल्दी से सोन मंदिर के पड़ाव पर पहुँच जाना चाहते थे। ये वो स्थान था जहाँ से उन्हें बहुत ध्यान से और होशियारी के साथ आगे बढ़ना था, क्योंकि यहाँ से पगडंडी नुमा कोई भी ऐसा रास्ता नहीं था जिस पर चलते चलते सही जगह पहुँच सके। यहाँ टूटे फूटे नुकीले पत्थर और पेड़ों की डालियाँ रास्ते में बिछी थी। अगर फोर टाइगर्स ने पिंडलियाँ ढकने वाले मिलिट्री नुमा जूते नहीं पहने हुए होते तो उनके पैर अवश्य जख्मी हो जाते। सभी के जूतों के सोल मोटे रबड़ के थे, इसलिए चलने में भी आसानी थी। इस बार सबसे आगे मोहित था, फिर डॉली और बाद में सोनल। टाइगर की अपनी वही नपी तुली रफ्तार थी। उन्हें चलते हुए पौने दो घंटे हो चुके थे।
सोन मंदिर का पड़ाव अब केवल सवा घंटे की दूरी पर था। बीच की बाधाओं के कारण जो दूरी वे ढाई घंटे में पूरी कर सकते थे, अब तीन ही घंटे लगने वाले थे। टाइगर का ख्याल था कि अगर बिना रुके इस चाल से बढ़ते रहे तो सोचे हुए टाइम पर पहुंच जाएंगे, वरना आधा घंटा और भी लग सकता था। टाइगर अभी सोच ही रहा था कि डॉली के मुंह से एक दर्दनाक चीख निकल गई। एक नुकीले पत्थर पर उसने पैर रखा ही था कि उसके बराबर सटा पड़ा एक दूसरा पत्थर उछटकर इतने जोर से उसके घुटने में लगा कि वो तड़प कर रह गई। संभल कर सीधे खड़े रहना चाहा था उसने, पर तकलीफ की वजह से दोहराकर गिर पड़ी। मोहित और सोनल जोश में थे, उन्होंने ध्यान नहीं दिया और डॉली को छोड़कर आगे बढ़ते चले गए। पर टाइगर को कर्नल विनोद ने सुरक्षा का काम सौंपा था, इसलिए उसे रुकना पड़ा। उसने दौड़कर डॉली को उठाया और एक बड़े पत्थर पर बैठा दिया। उसकी आंखों में आंसू थे। टाइगर भैया, वो कराती हुई बोली। हाँ डॉली, टाइगर ने नरमी से कहा। मैं हार गई भैया। कैसे हार गई? मैं अब कैसे दौड़ सकती हूँ? मेरे घुटने में चोट लगी है, खून बह रहा है। खून को तो अभी मैं बंद किए देता हूँ, टाइगर ने कहा और अपना किट खोलकर फर्स्ट एड बॉक्स निकाला, लाल रंग की दवाई लगाई और जल्दी से पट्टी बांध दी। सहारा देकर डॉली को उठाया, पर चार कदम चल वो फिर लड़खड़ा गई। उसके घुटने में बड़ी तकलीफ थी। टाइगर ने समझा कि डॉली का चलना मुश्किल है। उसने आओ देखा ना ताओ और एकदम डॉली को कंधे पर डाल दिया। मुझे उठाकर कैसे चलोगे भैया? डॉली बोली। और क्या यहीं छोड़ दूं तुम्हें बाघ बघेरों के लिए? टाइगर ने कहा और कर्नल विनोद के बताए रास्ते को छोड़ दिया। ये रास्ता उसने जानबूझकर छोड़ा था। वो अपने डैडी को भी मात देना चाहता। कर्नल विनोद के पास जो नक्शा था वो बहुत पुराना था। जब उसने सुना था कि सोनपुर की पहाड़ियों के मंदिर जाना है तो वो उसी वक्त पंडित दीनदयाल के यहाँ पहुंचा और उसने उनसे शॉर्टकट का रास्ता पूछ लिया। पंडित जी बूढ़े होने के कारण अब सोन मंदिर के पुजारी नहीं थे। उनका लड़का रमते राम मंदिर का काम करता था और रहता भी वहीं था। टाइगर को हैरानी हुई थी कि ऐसे भयानक इलाके में उनका लड़का अकेले कैसे रह लेता है। तो पंडित जी ने दोनों हाथ ऊपर उठाकर कहा था, सब देवी की कृपा है। वो बहुत तेजी से घने जंगली रास्ते में चलता रहा। झाड़ झंकार और कंटीला रास्ता था वो। थोड़ी देर में ही अजीब अजीब आवाजें आने लगी थी। ये जंगली जानवरों की ही आवाजें थी, लेकिन उन सब के बीच एक और भी आवाज थी, जैसे कोई लोहे के सरिये से टीन के बक्से पर प्रहार कर रहा हो। ये कैसी आवाज है डॉली? टाइगर चौकन्नेपन से बड़बड़ाया।
आवाज? डॉली ने हैरानी से पूछा। ध्यान से सुनो, टाइगर ने डॉली को नीचे उतार दिया। वो एक बड़े पत्थर पर बैठ गई और सुनने लगी। अरे हाँ भैया, ये तो बड़ी अजीब आवाज है, डॉली चिल्लाई। धीरे बोलो, लगता है पास में ही कोई है, शायद एक से ज्यादा हो लोग। टाइगर ने होंठों पर उंगली रख डाली और डॉली को समझाया। भैया, तुमने नक्शे वाला रास्ता छोड़कर अच्छा नहीं किया। अगर वे दोनों किसी खतरे में पड़ गए तो क्या होगा? डॉली ने चिंता भरे स्वर में कहा। आगे डैडी हैं और उनके पास चेन गन है। वो रास्ता भी इतना खतरनाक नहीं जितने पर हम जा रहे हैं। तुम उनके बारे में चिंता छोड़ो और इस आवाज के बारे में बताओ कि ये काहे की है और क्यों है, टाइगर ने कहा और गहरी सोच में डूब गया। मुझे तो लगता है डाकू लोग हैं। कैसे? ये किसी बक्से को तोड़ने की आवाज है जिसे डाका डालकर उठा लाए होंगे। वंडरफुल, मैं भी यही सोच रहा था डॉली। तुम तो भाई बहुत होशियार हो गई हो। जासूसी के काम में तुम्हारी जैसी लड़कियां बड़ा ही नाम कमाती हैं, टाइगर ने खुश होते हुए कहा। लेकिन टाइगर भैया, बोलो, डाकुओं ने हमें देख लिया तो? हमें देखें या ना देखें, हमें उन्हें देखना ही होगा। हमारे सामने डाकू हों और हम उन्हें ऐसे ही छोड़ दें, भला ऐसा कैसे हो सकता है? लेकिन वो तो बहुत सारे होंगे ना। बिल्कुल ठीक। अच्छा, अब तुम ऐसा करो, खड़ी हो जाओ, टाइगर ने कहा। उसके कान उसी आवाज की तरफ लगे थे। वो चुपचाप खड़ी हो गई। होंठों से जरा भी सीसी नहीं की थी उसने। वो समझ रहा था कि टाइगर क्या चाहता है। अब चलकर देखो, टाइगर ऐसे मुस्कुराया जैसे उसे हौसला दिलाना चाह रहा हो, और सचमुच डॉली चलने लगी। चोट में दर्द तो था, पर डॉली बर्दाश्त करना जानती थी। वो बहुत हौसले वाली लड़की थी, समय आने पर सारे दुख दर्द भूल जाने वाली। एक बार तो दो दिन तक अपनी टोली के साथ भूखी प्यासी एक गुफा में छिपी रही थी। भूख ने बुरा हाल कर दिया था और प्यास ने गले में नुकीले कांटे उगा दिए थे, पर उसने उफ तक नहीं की थी। उससे छोटी थी सोनल। भूख प्यास ने उसकी आंखों में आंसू ला दिए थे, पर वो चुप थी। जब वो सह सकती थी तो भला डॉली क्यों नहीं? वेरी गुड, मैं तो बेकार ही घबरा रही थी। सारा दर्द गायब हो गया टाइगर भैया, डॉली ने चहक कर कहा। एक तो धीरे बोलो, दूसरे पश्चिम की तरफ बढ़ो, आवाज उधर से आ रही है, टाइगर ने कहा और होलेस्टर में रखे रिवॉल्वर पर हाथ रख लिया। दूसरे हाथ की छड़ी घुमाता वो तेजी से आगे बढ़ा। डॉली पीछे पीछे चल दी।
कोई पांच छह मिनट चलने के बाद ऊंची पूरी झाड़ियों के उस तरफ टाइगर को रोशनी सी नजर आई। लगता था जैसे मशाल जलाकर पेड़ पर टांग दी गई हो। टाइगर बंदर जैसी फुर्ती से पास के एक पेड़ पर चढ़ गया। पहली ही डाली पर से उस पार का दृश्य दिख रहा था। थोड़ी सी समतल जगह में तीन बंदूकधारी नजर आ रहे थे। उनकी कमर में कारतूसों की पेटियां बंधी थी। उन्होंने काले कुर्ते और काले ही साफे बांध रखे थे। डाकू कर्नल सिंह, टाइगर बुदबुदाया। उसे मालूम था कि ऐसी वेशभूषा में दुर्दांत डाकू करनैल सिंह के दल के आदमी ही होते हैं। उसने देखा वैसे ही कपड़ों में एक पहलवान जैसा आदमी एक भारी भरकम संदूक के कुंडे को तोड़ चुका है। जैसे ही उसने संदूक खोला, दूसरे तीनों डाकू भी आकर झुक गए। बड़ा माल है लाखन, एक काफी लंबे डाकू ने मूछों पर ताव देते हुए कहा। हाँ सरदार, सेठ लाभचंद के घर को लूटा है, उसके यहाँ चोर उचक्का भी घुसे तो माला माल हो जाए। संदूक तोड़ने वाले डाकू लाखन ने कहा। पीरे, क्या सोचा तूने? डाकू करनैल सिंह बोला। सोचना क्या है सरदार, सोन मंदिर में देवी को भेंट चढ़ेंगी, डाकू पीरा ने कहा। और तू बता चंबर, उसने तीसरे डाकू से भी पूछ डाला। पीरा ठीक कहवे है सरदार, सदा की रीत है हमारी, इधर माल लूटा उधर भेंट पूजा, चंदर ने हंसते हुए कहा। जोरदार ठहाका लगाया करनैल सिंह ने। देर तक हंसता ही रहा। तीनों हैरानी से मुंह ताकने लगे उसका। लाखन ने ही हिम्मत करके पूछा, कोई खता हुई सरदार? तुम सबके सब मूर्ख हो। सो तो है, नहीं होते तो सरदार होते, चंदन ने चुटकी ली। तुमको पता नहीं, सोन मंदिर अब हमारे लिए खतरनाक जगह है। वो कैसे सरदार? वहां कर्नल विनोद और फोर टाइगर्स डेरा डाल चुके हैं, और तुम तो जानते ही हो कि ये लोग कितने खतरनाक हैं। अरे नहीं, पीर बोला। मैं जो कहता हूं, लाखन ने कहा। तब तो फिर चंदर चुप रह गया। जाना तो पड़ेगा, रीत निभाएंगे, चढ़ावा हर हाल में चढ़ेगा, करनैल सिंह ने छाती ठोक कर कहा। पर पर सरदार, जो होगा देखा जाएगा, देवी मां रक्षा करेंगी, करनैल सिंह ने कहा और संदूक बंद करके ऊपर ही बैठ गया। शेष तीनों डाकू भी उसे घेर कर उकड़ू बैठ गए थे। कुछ देर तक उनमें सलाह होती रही। टाइगर ने जब देखा कि उसके मतलब के लिए अब कुछ नहीं रहा तो नीचे उतर आया। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर डाकू करनैल सिंह को उनके सोनपुर पड़ाव के बारे में कैसे पता चला। वो सोचता हुआ उधर चला आया जहां डॉली को छोड़ गया था। पर ये क्या, डॉली तो गायब थी। उसने तेजी से इधर उधर ढूंढा, डॉली का कहीं पता नहीं था।
वो जोर जोर से उसे आवाजें भी नहीं लगा सकता था। अगर ऐसा करता तो डाकू करनैल सिंह और उसके साथी चौकन्ने हो जाते, फिर उसकी खोज होती और अकेला पाकर उसके साथ कुछ भी कर सकते थे। वैसे तो टाइगर किसी से भी डरने वाला नहीं था, पर समय का क्या भरोसा। तब टाइगर ने देखा कुछ ही दूरी पर एक टॉफी पड़ी थी। वो उधर लपका। पंद्रह बीस कदम पर एक और टॉफी की पन्नी चमक रही थी। उसने आगे बढ़कर वो भी उठा ली। डॉली की जेब में ढेर सारी टॉफियां थी, उन्हें ही फेंकती चली गई थी ताकि उस तक आसानी से पहुंचा जा सके। वो टॉफियां बटोरता हुआ आगे बढ़ता रहा। ढलवान से दाईं तरफ चट्टानों से घिरी हुई जगह में पहुंचने के बाद टॉफियां मिलना बंद हो गई। या तो डॉली की टॉफियां खत्म हो गई थी या फिर उसे यहीं तक लाया गया था। एक चट्टान की आड़ में होकर टाइगर ने होंठों पर हथेली लगाकर ऐसी आवाजें निकालनी शुरू की जैसे एक साथ कई चिड़ियां चहचहा रही हों। तभी उसे ख्याल आया कि ऐसी आवाजें निकालकर उसने गलती की। चिड़िया तो इस तरह बहुत सवेरे चहचहाती हैं। इस बार उसने लंगूर की बोली निकाली। लंगूर सोनपुर के पहाड़ी जंगल में बहुत होते थे। यही सोचकर उसने लंगूर की आवाज की नकल में कुछ संकेत करने शुरू किए। ऐसा उसे इसलिए करना पड़ा कि कहीं डॉली सचमुच के लंगूर की आवाज ना समझ बैठे। लेकिन ये बात भी तो थी कि डॉली को ले जाने वाले ने उसका मुंह सख्ती से बंद कर रखा हो और वो गुप्त संकेत का जवाब ही ना दे सके। टाइगर पस्त होकर वहीं बैठ गया और बेचैनी से आसमान की तरफ देखने लगा। कुछ चीलें ऊंचे तक उड़ रही थी। सामने की तरफ ढलान में धुआं सा उठता महसूस हुआ। उसने समझ लिया कोई बीड़ी पी रहा था और धुएं के छल्ले बना रहा था। धीरे धीरे खिसकता हुआ वो नीचे उतरा और एक जगह आकर ठिठक गया। वहां फूस की एक झोंपड़ी थी। डॉली झोंपड़ी के आगे एक खटोले पर पड़ी थी। उसके हाथ पैर बंधे थे और मुंह में कपड़ा ठूसा था। काले कुर्ते साफे वाला एक आदमी बीड़ी फेंक कर एक तरफ की चट्टान पर चढ़कर उस पार कूद गया था। वो भी डाकू करनैल सिंह का ही आदमी था। टाइगर लपक कर खटोले के पास पहुंचा और डॉली के मुंह में ठुसा हुआ कपड़ा बाहर खींच लिया। तुम ठीक तो हो ना डॉली? टाइगर ने प्यार से उसके भूरे बाल सहलाए। हाँ भैया, अच्छा हुआ तुम आ गए। वो अपने सरदार को लेने गया है, उसके आने से पहले ही निकल चलते हैं, डॉली ने कहा। टाइगर ने जल्दी जल्दी उसके हाथ पैरों की रस्सियां खोली और दोनों घड़ी झाड़ियों में उतरते चले गए।
टाइगर ने डाकू सरदार करनैल सिंह सहित उसके तीन साथी देखे थे। चौथा वो था जो डॉली को उठा ले गया था। जहां सरदार होता था, उसके आसपास कुछ डाकू घूम फिरकर पहरा देते थे। ऐसे ही चौथा साथी घूमता हुआ उधर आ निकला था, जहां डॉली खड़ी हुई थी और पेड़ पर चढ़े टाइगर के उतरने की प्रतीक्षा कर रही थी। चौथे डाकू ने सोचा कि अकेली लड़की इस भयानक जंगल में नहीं हो सकती, जरूर इसके साथी भी आसपास कहीं होंगे। इसलिए उसने सबसे पहले अपनी हथेली से डॉली का मुंह दबा लिया और झटके से उसे कंधे पर डालकर ले चला। डॉली चाहती तो कंठ की गुड़गुड़ाहट से टाइगर को सावधान कर सकती थी, पर उसने ऐसा नहीं किया। गुड़गुड़ाहट से टाइगर चौकन्ना होकर उधर पलटता और डॉली को खतरे में देखकर डाकू पर टूट पड़ता। उनमें लड़ाई होती तो झाड़ियों पत्थरों में खड़खड़ाहट होती और डाकू के सारे साथी आ जाते। तब इतने सारे भयानक डाकुओं से मुकाबला करना कठिन हो जाता। अतः डॉली ने उसी समय कोई भी संकेत देना उचित नहीं समझा। उसके पास एयर गन थी, पर उससे तो चिड़ियां मारी जाती हैं। उसके पास तेज धार वाला चाकू भी था, पर वो भी कमर में लटकी मियान में था और डॉली बेबस थी। वो किसी तरह कोई चालाकी भी नहीं करना चाहती थी। डर वही था कि एक साथ बहुत सारे हमलावरों से निपटना मुश्किल था। कर्नल विनोद ने उन्हें अच्छी तरह समझा रखा था कि जब अकेले पड़ जाओ और घिर जाओ तो बिफरे हुए सांड की तरह टूट पड़ने की जगह लोमड़ी की चतुराई से काम लेना चाहिए। वे दोनों घनी झाड़ियों में इस तरह होशियारी से बढ़ रहे थे कि सरसराहट ना हो, पर दो लोग झाड़ियों में और सरसराहट ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता था। टाइगर ने सोचा और डॉली के कान में फुसफुसाया, झाड़ियों से बाहर निकलो वरना सारे डाकू चौकन्ने होकर इधर बढ़ने लगेंगे। और दोनों तेजी से एक पथरीली पगडंडी पर आ गए। कुछ दूर ही चले होंगे कि एक गुफा नजर आई। टाइगर ने इशारा किया कि गुफा में नहीं जाना चाहिए। असल में ये डाकुओं का इलाका था और इस गुफा में भी डाकू करनैल सिंह के साथी हो सकते थे। दोनों कुछ दूर और चले और दो भारी चट्टानों की आड़ में सरक गए। जगह इतनी थी कि आराम से बैठकर सांस ले सकते थे। डॉली थक गई थी। अपनी एयरगन कंधे से उतारकर चट्टान से टिकाती हुई लेट गई। क्यों, क्या बात है डॉली? टाइगर ने प्यार से पूछा। कुछ नहीं टाइगर भैया, तुम चिंता मत करो और आगे के बारे में सोचो, डॉली बोली। टाइगर सोच में डूब गया। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि घर के लोगों और जीप ड्राइवर के अलावा कोई नहीं जानता था कि वो लोग सोनपुर की पहाड़ियों में सैर सपाटे के लिए जा रहे हैं और मंदिर के सामने पड़ाव डालेंगे। फिर कैसे डाकू करनैल सिंह को इस बात का पता चल गया?
ड्राइवर और घर के लोगों पर शक करने की कोई वजह नहीं थी। वे ऐसा करके अपने प्यारे बच्चों को कभी भी खतरे में नहीं डाल सकते थे। तो वो कौन हो सकता था? अचानक टाइगर के दिमाग में बिजली सी कौन थी। एक नाम उभरा, पंडित दीनदयाल। दूसरा नाम भी चमक उठा, पंडित रमते राम। टाइगर हमेशा दूर की सोचता था और बाजी मार ले जाने या सबको चौंका देने की उधेड़ बुन में लगा रहता था। इसलिए वो पंडित दीनदयाल के पास गया था ताकि शॉर्टकट रास्ते के बारे में पूछ सके। तो पंडित दीनदयाल डाकुओं से मिला हुआ है, जरूर उसने डाकू सरदार को चौकन्ना कर दिया होगा। सरदार ने ही पंडित रमते राम को खबर भेज दी होगी। और अब तो डॉली के पकड़े जाने और भाग निकलने से उन्हें पूरा पक्का विश्वास हो गया होगा कि फोर टाइगर्स और कर्नल विनोद सोनपुर के पहाड़ी जंगल में आ चुके हैं। सारे डाकू डॉली और उसे छुड़ाने वाले को खोजी कुत्तों की तरह ढूंढते फिर रहे होंगे। वो फिर पंडित दीनदयाल के बारे में सोचने लगा। सब कुछ तो ठीक, पर सोन मंदिर में अकेले रहने वाले पंडित रमते राम को भूख प्यास तो लगती होगी। पानी तो पास के झरने से मिल ही जाता होगा, पर पेट भरने के लिए खाना। और टाइगर एक बार फिर चौंक पड़ा। उसे अब पूरा विश्वास हो चुका था कि सोनपुर के पहाड़ी जंगलों में रहने वाले डाकू ही पंडित रमते राम को खाना पहुंचाते होंगे। देवी माँ को चढ़ावे ने भी उसे हैरान कर दिया। डाकू लोग लूटे हुए माल में से कुछ हिस्सा मंदिर में चढ़ाते आ रहे हैं, तब वो चढ़ावा कहाँ जाता है? उसी रमते राम के पास। पुलिस ने डाकू करनैल सिंह पर पच्चीस हजार का इनाम रखा हुआ है। उसे जिंदा या मुर्दा गिरफ्तार कराने वाले को इतनी रकम मिलने की बात थी, पर पंडित दीनदयाल या रमते राम ने ऐसा नहीं किया। उन्हें रोज की लूट में हिस्सा पाते रहने का लालच था। डाकुओं को गिरफ्तार करा के वो अपना नुकसान क्यों करवाते? एक बार के पच्चीस हजार के बदले बार बार के हजारों हजार को ऐसे लालची लोग कैसे छोड़ सकते थे? सोचने वाली बात थी। टाइगर का मन घृणा से भर उठा। मंदिर का पुजारी और डाकुओं का साथी, उसका जबड़ा भिंज गया और त्योरियों पर बल चपट पड़ गई। धर्म की आड़ में अपराध को आश्रय देने वाले ऐसे लोगों के नकली चेहरों को उधारना और सारी दुनिया के सामने लाना सबसे बड़ा धर्म है। उसने दृढ़ निश्चय किया कि वो सोनपुर की पहाड़ियों से खाली हाथ नहीं लौटेगा। उसके साथ डाकू और पंडित होंगे। वो किसी हाल में उनको नहीं छोड़ेगा। क्या सोचा टाइगर भैया? डॉली ने एकदम पूछा। टाइगर जैसे सोते से जाग पड़ा। कुछ दूसरी बातों में उलझ गया था, पर अब सारा रहस्य खुल गया है, टाइगर ने कहा। चलना है या?
डॉली अभी कुछ आगे भी बोलती कि टाइगर ने होंठों पर उंगली रखने रख कर उसे खामोश कर दिया। चट्टानों के बाहर कई भारी भरकम कदमों की आहटें और कुछ लोगों के आपस में बातें करने की आवाजें आ रही थी। लगता है भाग गए, किसी ने कहा। नहीं, यहीं पर किसी जगह छिपे होंगे, दूसरी भारी सी आवाज ने उत्तर दिया। कैसे सरदार? तीसरा स्वर उभरा। ऐसे हालात में कोई भी एकदम नहीं भागता। रास्ता साफ होने तक छिपे रहते हैं और मौका देखकर ही निकलते हैं। जो इन जंगलों में शिकार के लिए आते हैं वे सोन मंदिर जरूर जाते हैं। हम अगर उस रास्ते को पकड़कर आगे बढ़ें तो उन्हें घेर सकते हैं। तो फिर बड़े सरदार, एक और आवाज थी। कहा ना, अभी यहीं पर छिपे रहेंगे, सरदार ने झिड़क कर कहा। अभी तो कह रहे थे, वही आवाज फिर उभरी। अरे कैसे मूर्खों से मेरा पाला पड़ गया है। एक दिन तुम जरूर मुझे फंसवा कर रहोगे। भेजे में भूसा भरा है तुम सबके। डाकू करनैल सिंह बुरी तरह झुंझला उठा। सहमा सहमा सन्नाटा छाया रहा। फिर सरदार ही बोला, वे इतने कच्चे नहीं जो इतनी जल्दी निकलकर उस रास्ते पर बढ़े और हमारे चंगुल में फंस जाएं। खड़े खड़े मुंह क्या देख रहे हो, चलो ढूंढो उन्हें। डाकू सरदार के कहते ही फिर कदमों की आवाजें आने लगी। डॉली और टाइगर ने दम साध लिया। खतरा उनके सिरों पर मंडरा रहा था और सचमुच ही सिरों पर से आवाज आई, ये रहे सरदार, दो हैं, बस एक लड़का भी है। टाइगर ने चौंक कर ऊपर देखा। चट्टान पर पीरा डाकू दुनाली बंदूक ताने खड़ा था। उसकी पुकार के साथ ही कुछ भागते कदमों की आवाजें उधर की तरफ आती हुई महसूस हुई। डॉली एकदम चुस्ती से खड़ी हो गई। ए छोकरी, चालाकी मत करना, डाकू चिल्लाया। डाकू अंकल, इतनी जोर से मत बोलो, मेरा दिल बहुत कमजोर है, डॉली मुस्कुराई। चल चुप खड़ी रह, वो फिर गुर्राया। टॉफी खाएंगे अंकल डाकू सिंह? डॉली ने भोलेपन से पूछा। मेरा नाम पीरा सिंह है छोकरी। अरे अरे, ऊपर कहाँ को आती है? पीरा डाकू हैरानी से बोला। क्या टॉफी नहीं खाओगे? इस जंगल में टॉफी कहाँ मिलती होगी? प्लीज डाकू अंकल, बस एक टॉफी जरूर खा लो। देखना, कैडबरीज टॉफियां हैं। डॉली ये कहते हुए चट्टान के खोखलों और उभारों में जूते फंसाती इतनी ऊपर आ गई कि पीरा के पैर उसके हाथों की पहुंच तक थे। डॉली की मुट्ठी खोली। एक बिच्छू उसकी मुट्ठी में से उछला उछला और पीरा को पिंडली पर चिपक गया। ये घबराकर एकदम वो नीचे झुका और डॉली ने एक बड़ी सी सुई पिंडली में चुभो दी। पीरा चीख उठा। उसने समझा उसका काले बड़े सारे बिच्छू ने काट लिया। वो लड़खड़ाया और दुनाली बंदूक सहित नीचे चौड़ी दरार में आ गिरा। डॉली इस समय चट्टान पर छिपकली की तरह चिपक गई थी। अगर ऐसा नहीं करती तो डाकू के साथ साथ खुद भी गिरती और उसके नीचे दब जाती। टाइगर ने एक छलांग लगाई। दुनाली अब उसके हाथ में थी। दूसरी छलांग में वो चट्टान के ऊपर था। डॉली फुर्ती से डाकू पर कूदी। उसके हाथ में वही चाकू था जो हमेशा उसकी कमर में लटकी चमड़े की म्यान में रहता था। उसने चाकू की नोक डाकू की गर्दन में अड़ा दी। अरे छोकरी, बिच्छू ने काट लिया है, ममा मर जाऊंगा, पीरा डाकू गिड़गिड़ाया। नहीं मरोगे, डॉली मुस्कुराई। सच्ची रे, मर जाऊंगा, यहाँ के बिच्छू बहुत जहरीले होते हैं, वो गिड़गिड़ा रहा था। सच्ची डाकू अंकल, तुम मरोगे तो इस चाकू से, बिच्छू के कांटे से नहीं। और लो, मुंह खोलो, एक टॉफी तो खा ही लो, तुम भी क्या याद करोगे, डॉली ने कहा और एक टॉफी पन्नी सहित उसके खुले मुंह में ठूस दी। देखियो बीबीरी, पास में एक बूटी है, उसे लेप लूंगा तो बच जाऊंगा और नहीं तो राम नाम सत्य हो जाएगा मेरा। वो बुरी तरह गिड़गिड़ा रहा था। डॉली हंसने लगी, फिर बोली, तुम तो बड़े भोले हो डाकू अंकल, ये तो बस रबड़ का बिच्छू है, उसने कहा और उसकी पिंडली से बिच्छू नोच कर अपनी जेब में रख लिया। डाकू पीरा हैरानी से बोला, ये बिच्छू डंक भी मारता है क्या? नहीं, वो मैंने सुई चुभोई थी। आ, ये रही। उसने आस्तीन से सुई निकालकर फिर उसकी पिंडली में चुभो दी और डाकू पीरा के मुंह से सिसकारी निकल गई। डॉली, इसकी कारतूसों वाली बेल्ट खोलकर ऊपर फेंको। सरदार के साथ तीन लोग हैं, मुझे देखते ही बंदूकें संभाल कर चट्टानों की आड़ में हो गए हैं। इतनी फुर्ती दिखाई उन लोगों ने कि मुझे गोली चलाने का मौका ही नहीं मिला। टाइगर चट्टान पर पेट के बल लेट चुका था। डॉली ने पीरा की कारतूसों वाली पेटी खोलकर ऊपर फेंक दी। टाइगर ने जैसे ही वो पेटी लपकनी चाही, धाई की आवाज हुई। एक गोली पेटी पर आकर लगी। गोली की मार से पेटी उसके ऊपर से गुजरी और उसके तीन चार कारतूस एक साथ फट गए। भयानक धमाते धमाके थे। टाइगर बिजली की चमक जैसी तेजी से पलटा था और दाईं तरफ कूद पड़ा था। टाइगर भैया, डॉली के मुंह से घबराई, डरी और परेशान लंबी चीख निकली। मैं ठीक हूं डॉली, टाइगर चिल्लाया। लेकिन पीरा डाकू के लिए इतना सा समय काफी था। उसने डॉली की कलाई पर झपट्टा मारा और चाकू अब उसके हाथ में था। वो उछला और देखते ही देखते डॉली को दबोच कर कंधे पर डाल लिया। चाकू की नोक इस बार डॉली की गर्दन पर थी। धाई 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 लगातार गोलियां चल रही थी। सरदार, छोकरे से गोलियां बंद करवाओ, लड़की मेरे कब्जे में है, पीरा चिल्लाया।
अरे पीरा, ये तेरी पेटी के कारतूस फट रहे हैं, बेफिक्र बाहर आजा। लड़के की बंदूक भी ऊपर चट्टान पर छूट गई है, डाकू सरदार ने चिल्लाकर उत्तर दिया। खबरदार सरदार, उसके पास रिवॉल्वर है, पीरा फिर चीखा। अरे तेरे पास वो प्यारी प्यारी गुड़िया जैसी बच्ची नहीं है क्या रे बुद्धू? चल आजा बाहर, हम भी आ रहे हैं, करनैल सिंह की आवाज आई। वो बाहर निकलकर इकट्ठे हो चुके थे। डॉली उनके कब्जे में थी। टाइगर कुछ नहीं कर सकता था। उसने हाथ ऊपर उठाए और खुद भी ओट छोड़कर उनकी तरफ बढ़ा। आजा आजा, हम तुझे मारेंगे नहीं, घबरा मत। तुम दोनों के सहारे सोन मंदिर आकर चढ़ावा चढ़ाएंगे। हमारी बंदूकों की नोकें तुम्हारी गर्दनों पर होंगी। तुम आगे आगे और हम पीछे पीछे। देखे वो कनलुआ हमारा क्या बिगाड़ लेगा। आजा मेरे प्यारे बच्चे, डाकू करनैल सिंह इतना कहकर ठहाके लगाने लगा। कर्नल विनोद के कंधे पर वे दोनों टेंट थे जो टाइगर और मोहित को नाटक में प्रथम आने पर इनाम दिए गए थे। स्टेनगन एक और रखकर उन्होंने दोनों टेंटों में हवा भरी। वे सचमुच तंबुओं की तरह तन गए। फिर उन्होंने दोनों टेंटों के चारों तरफ खूंटियां गाड़ी और डोरियां बांध दी। उसके बाद अपनी लंबी छड़ी में चौरंगा झंडा बांधा जिस पर फोर टाइगर्स लिखा था। छड़ी को भी टेंटों के आगे गाड़ दिया। हवा के झोंकों से झंडा फड़फड़ाने लगा। निपटकर कर्नल विनोद ने फोल्डिंग स्टूल खोला और उस पर बैठकर पाइप सुलगाने लगे। अभी उन्होंने दो चार कश ही लिए होंगे कि चढ़ाई पर हाफता हुआ मोहित नजर आया। वो एकदम उठ खड़े हुए। Buck up my boy, buck up, वो हाथ हिलाकर चिल्लाए। मोहित दूने जोश से चढ़ने लगा। कुछ ही देर में मोहित हाफता हुआ उनकी बाहों में झूल रहा था। अंकल, मैं मैं हिलेरी बन गया, मोहित हाफते हुए बोला। Yes my son, now you are Hillary. मैं तुम्हें घर चलकर चांदी का खूबसूरत मेडल दूंगा, उन्होंने कहा और हाफ रहे मोहित को फोल्डिंग स्टूल पर बैठा दिया। अंकल, मैं आ रही हूँ, ये सोनल की आवाज थी जो चढ़ाई पर नजर आने लगी थी। बेटी सोनल, अब तो तुम बचेंद्री पाल हो चुकी, धीरे धीरे आओ, डॉली यहाँ नहीं है, कर्नल विनोद ने पाइप से एक भरपूर कश लेते हुए कहा। डॉली तो मेरे पीछे भी दूर दूर तक नहीं है अंकल। ओ माय गॉड, मैं जीत गई, सोनल खुशी से भरी हुई थी। ऊपर आने पर मोहित को बैठे देख उसका चेहरा लटक गया और वो ठिठक कर खड़ी हो गई।
अरे, क्या हुआ बेटे? कर्नल विनोद ने आगे बढ़कर उसे बाहों में ले लिया। ये ये अंकल, मोहित भैया तो है ना? उसने हाफते हुए मुंह बनाकर मोहित की तरफ देखा। ओहो, अरे हमने गर्ल्स और बॉयज को दौड़कर अलग अलग कर दिया। वो हिलेरी है और तुम बचेंद्री। एक चांदी का मेडल तुम्हारा पक्का। जाओ, हाथ मिलाओ मिस्टर हिलेरी से, कर्नल विनोद ने ठहाका लगाते हुए कहा। मोहित उठ खड़ा हुआ, आगे बढ़ा। सोनल दौड़कर अपने भैया से लिपट गई। भैया, वैसे तो तुम मुझसे आगे थे, पर मैं सोच रही थी कि जरूर भटक जाओगे और मैं जीतूंगी, पर यहां तो तुम पहले से बैठे हुए मिले। मोहित हंसने लगा। सोनल चारों तरफ घूमकर चहकी। बाय फॉडोर, ये तो बहुत अच्छी जगह, मजा आ जाएगा, खूब पिकनिक रहेगी। लेकिन सोनल, मोहित गंभीर स्वर में बोला। हाँ भैया, सोनल ने आसमान में उड़ती चीलों को देखते हुए कहा। अब की बार तो कमाल हो गया। कैसे? टाइगर भैया हमसे हार गए। तो क्या हुआ? सोचने की बात है। क्या? आज तक वो कभी हारे ही नहीं। ओ, सोनल भी चौंकी। कर्नल विनोद पास आते हुए बोले, अरे इसमें अचरज की क्या बात है? जरूर है अंकल, ऐसा तो कभी नहीं हुआ। मोहित गंभीर था। भाई कभी कभी पासा उल्टा भी पड़ जाता है। तुमने कछुए और खरगोश की कहानी सुनी है ना? कर्नल विनोद मुस्कुराते रहे। वो इस राज को राज ही रहने देना चाहते थे। अगर बता देते कि उनके इशारे पर ही टाइगर पीछे रहा है ताकि पीछे से उनकी रक्षा करता रहे, तो खासकर मोहित का दिल टूट जाता। ऑल राइट अंकल, अब जीत का जश्न मनाया जाए, सोनल ने कहा। वो कैसे? कर्नल विनोद ने पूछा। मैं टॉफियां बांटती हूँ और आप च्युइंगम निकालिए, सोनल ने कहा और दो दो टॉफियां दोनों को दे दी। कर्नल विनोद ने उन्हें एक एक च्युइंगम दिया। कर्नल विनोद के पाइप झाड़कर जेब के हवाले किया और फोल्डिंग स्टूल पर बैठकर टॉफियां खाने लगे। मोहित ने अपनी एयरगन उतारी और आसमान में नीचे उड़ती चील का निशाना लगाया। चील को छर्रा लगा। वो चीखी और बल खाती हुई सामने वाले खड्डे में जा गिरी। सोनल तालियां बजाने लगी। फिर अपनी एयरगन एक दूसरे चील की तरफ तान दी। सोनल, रख दो अपनी गन, सिर्फ खेल के लिए भोले पंछियों को मत मारो, कर्नल विनोद ने कठोर स्वर में कहा। All right uncle, very sorry, Sonal ने कहा और अपनी एयर गन टेंट से टिकाकर खड़ी कर दी।
I am also sorry uncle, Mohit ने भी अपनी गन रख दी। That's good, colonel Vinod मुस्कुरा दिए। वे दोनों उनके पास आ गए और पलोथियां मारकर बैठ गए। कर्नल विनोद ने अपने फौजी जीवन का एक रोमांचक किस्सा छेड़ दिया। दूसरे महायुद्ध में जब वो इंडोनेशिया में थे, वहां के युद्ध का अपना एक कारनामा सुनाते हुए उन्हें काफी देर हो गई। जैसे ही किस्सा खत्म हुआ वैसे ही चौंक पड़े। जल्दी से घड़ी पर नजर दौड़ाई। ओ माय गॉड, तुम दोनों को आए भी सवा घंटा हो चुका, लेकिन वो दोनों। कर्नल विनोद एकदम उठ खड़े हुए। उनके माथे पर चिंता की रेखाएं उभर आई। मोहित और सोनल भी खड़े हो गए। सहसा उन दोनों का ध्यान भी इस तरफ खिंच गया कि टाइगर और डॉली अभी तक नहीं आए, जबकि सोनल के पीछे अधिक से अधिक पंद्रह बीस मिनट में उन्हें आ जाना चाहिए था। जरूर कोई गड़बड़ है अंकल, मोहित चिंता के स्वर में बोला। हम्म, कर्नल विनोद गहरी सोच में डूबे हुए थे। अब क्या होगा? सोनल घबरा गई थी। देखते हैं, कर्नल विनोद ने कहा और अपनी स्टेन गन उठा ली। कुछ सोचा और फिर बोले, चलो मंदिर में। वो चल दिए। मंदिर की सीढ़ियां चढ़कर दाईं तरफ के बरामदे में आ गए। मोहित और सोनल पीछे पीछे थे। बरामदे से आंगन में उधर गए और एक कोठरी के आगे रुककर कर्नल विनोद ने कुंडी खटखटाई। कौन? अंदर से उनिंदी सी आवाज आई। दरवाजा खोलो, कर्नल विनोद ने कहा। पहले बताओ हो कौन? यहाँ डाकुओं का खतरा रहता है। वही आवाज फिर सुनाई पड़ी। मैं हूं कर्नल विनोद, पंडित जी, आप मुझे खूब अच्छी तरह पहचानते हैं। कोई खतरा नहीं है, दरवाजा खोल दो, कर्नल विनोद ने जोर जोर से कहा। उबासियां लेता हुआ कोई उठा, पलंग चरमराया, खड़ाओं की खटपट हुई और दरवाजा खुल गया। अरे सच्ची में आप तो कर्नल साहब ही हैं, पंडित रमते राम हंसते हुए बोला। इन दोनों बच्चों को अपने पास बिठाओ, मैं अभी आता हूँ, कर्नल विनोद ने कहा। असल में दो बच्चे पीछे छूट गए हैं, उन्हें देखने जा रहा हूँ। काफी देर हो गई, अब तक आ जाना चाहिए था, कर्नल विनोद ने कहा और पलटकर तेज तेज कदमों से चले गए। उनके मन में गहरा पछतावा था। बच्चों को दौड़ के लिए जोश दिलाकर एक नया बखेड़ा खड़ा कर लिया था। अगर साथ ही रहते तो ये परेशानी नहीं उठानी पड़ती। कर्नल विनोद जैसे सख्त जान आदमी भी हिलकर रह गए थे। उनका दिल जोरों से धड़क रहा था। कर्नल विनोद बहुत तेज कदमों से ढलान पर उतर रहे थे। ये वही रास्ता था जिससे होकर वो आए थे। आमतौर से ये रास्ता कम खतरनाक था। डाकू कभी ऐसे रास्तों को नहीं पकड़ते जहां लोगों के आने जाने की संभावना रहती है। इस रास्ते पर जंगली जानवर भी भूले भटके चले आते थे, क्योंकि जानवरों को मनुष्य से बचकर जंगलों में रहना ही प्रिय होता थे।
शिकारी भी जंगलों में अधिक दूर तक नहीं धसते थे। उनके होने का अंदेशा रास्ते के आसपास के जंगलों में ही होता था। अतः भला जानवर क्यों कर उस इलाके में आते? वो तो किसी का भाग्य ही खराब होता है जो उधर चला आए, जहां शिकारी घात लगाए बैठा हो। फिर कैसा हुआ ये? दिमाग चकरा गया था कर्नल विनोद का। वो जानते थे टाइगर दुस्साहसी है, कहीं ऐसा तो नहीं खतरों से खेलने वाली उसकी रग फड़क उठी हो और वो रास्ता छोड़कर जंगल में उतर गया हो और भटक गया हो। लेकिन डॉली, ऐसा भी हो सकता है कि डॉली किसी खतरे में पड़ गई हो और टाइगर उसे बचाने के लिए पीछे चल पड़ा हो। सोचते सोचते वो उस स्थान तक आ गए जहां चीता मरा पड़ा था। उसे उन्होंने अपनी गोली का निशाना बनाया था। गोली चलाने के बाद वो फुर्ती से एक पेड़ पर चढ़ गए थे ताकि बच्चों पर नजर डाल सकें कि कहीं वो भयभीत होकर रुक तो नहीं गए। उन्होंने सोनल को चीते से डरते, टाइगर को बहादुर से उस तरफ लपकते और बात समझ में आने पर थोड़ी ही देर में फिर से दौड़ शुरू करते खुद अपनी आंखों से देखा था और नीचे जाना बेकार था। इससे आगे ही दाईं या बाईं तरफ के जंगल में ही दोनों धंस गए हैं। उनकी समझ में नहीं आया कि क्या करें। वो नहीं जानते थे कि टाइगर और डॉली किस तरफ गए हैं। निराशा से उन्होंने गर्दन को झटका दिया। फिलहाल कुछ समय और प्रतीक्षा के सिवा कोई चारा नहीं था। शाम तक नहीं लौटे तो एसपी गिरीश को खबर कर देनी होगी ताकि पुलिस फोर्स के साथ आसपास के जंगलों को खोजा जा सके। मन में गहरी बेचैनी और पीड़ा लिए वो लौट पड़े। पछतावा बराबर बना हुआ था। थके हारे वो पड़ाव पर लौटे तो देखा कि मोहित और सोनल पंडित रमते राम के साथ टेंटों के सामने खड़े बेचैनी से उधर ही देख रहे थे। अंकल, टाइगर भैया और डॉली दीदी। और सोनल का गला रुंध गया, आवाज घुट गई, क्योंकि जो पूछना चाह रही थी वही आंखों से देख रही थी। कर्नल विनोद अकेले गर्दन झुकाए चले आ रहे थे। उनके पास आकर वो स्थिर खड़े हो गए। उन्होंने देखा दोनों के चेहरे एकदम उतर गए हैं और आंखें डबडबा आई हैं। कर्नल विनोद मुस्कुराए, फिर एकदम हंस पड़े। Be brave my children, be brave. इतना कहने भर से उन्हें इतनी पीड़ा हुई थी, ये वही जानते थे। उन्हें एक पल चैन नहीं था। ध्यान दोनों खोए हुए बच्चों से हटता ही नहीं था। अब क्या होगा अंकल? मोहित बोला। शाम तक प्रतीक्षा, उसके बाद सोचेंगे कि क्या करना चाहिए, कर्नल विनोद ने कहा और फोल्डिंग स्टूल पर बैठ गए। उनकी आंखें उसी रास्ते पर टिकी थी जहां से अभी आए थे। बहुत बुरा हुआ कर्नल साहब, ऐसे खतरनाक इलाके में आपको बच्चों के साथ नहीं आना चाहिए था। पंडित रमते राम वहीं पर उकड़ू बैठ गया।
पंडित जी, मैंने अभी हिम्मत नहीं हारी है। ये बच्चे बहुत बहादुर और जाबाज हैं। इनमें भी टाइगर पर मुझे बहुत भरोसा है। वो बड़ी से बड़ी मुसीबत से छुटकारा पाकर वापिस आ सकता है। डॉली उसके साथ होगी तो उसे भी कुछ नहीं होगा, कर्नल विनोद ने कहा। मैंने अखबारों में इन बच्चों की बहादुरी के बहुत से कारनामे पढ़े हैं, लेकिन कर्नल साहब अच्छे अच्छे सूरमाओं का भी एक दिन अंत होता है, पंडित रमते राम मुस्कुरा रहा था। क्या मतलब? ये तुम्हारा बोलने का तरीका है क्या? हमारे बच्चों का बुरा मना रहे हो? वो बिफर उठे। क्रोध में पंडित रमते राम के मुस्कुराने पर वो गौर नहीं कर पाए, लेकिन मोहित को वो मुस्कान गहरे तक बिंद गई। एक तो ऐसे बोलना, उस पर जहर भरी मुस्कान। मोहित सोच में पड़ गया, ऐसे तो जलन रखने वाला या दुश्मन ही दूसरे के दुख पर मुस्कुरा सकता है। क्षमा करना कर्नल साहब, भूल हुई, चमड़े की जीभ है, फिसल गई। मेरा कहने का मतलब वो नहीं है जो आप समझ रहे हैं। पंडित रमते राम तुरंत सतर्क हो गया। मोहित ने बहुत बारीकी से यह सतर्कता भी ताड़ ली। चलो सोनल, मंदिर के बरामदे में चलकर बैठते हैं, अचानक मोहित ने कहा। लेकिन मोहित भैया, सोनल ने बोलना चाहा। जाओ जाओ बेटे, चिंता मत करो, मैं यहाँ बैठा हूँ, उनके आते ही तुम्हें आवाज दे लूंगा। कर्नल विनोद ने सोनल को उत्साहित किया। दोनों चले गए। बरामदे में आकर बैठने के साथ ही मोहित बोला, मुझे ये पंडित बड़ा काइया लगता है। हाँ भैया, देखो ना कैसी बुरी बात बोल रहा था। कुछ गड़बड़ लगती है सोनल। क्या कोई ऐसी बात है जो ये पंडित जानता है? ये कैसे हो सकता है? ये खाना कहां से खाता होगा? राशन होगा, आप अपना बनाता होगा। और राशन एक महीने पंद्रह दिन में कोई दे जाता होगा या खुद ले आता होगा। तब तो यहां किसी कोठरी में चौका बर्तन होने चाहिए। हाँ बिल्कुल, तो आओ चलो देखते हैं। वे दोनों आंगन में उतर आए और कोठरियां खोल खोल कर देखने लगे। सारा मंदिर झांक लिया, पर कहीं चूल्हा और खाना पकाने के बर्तन नहीं दिखे। दोनों हैरानी से वापस बरामदे में आ बैठे। अब बताओ, मोहित ने पूछा। सच्ची भैया, तुम्हारा शक ठीक है। ये जरूर डाकुओं से मिला है। ये कौन से डाकू का इलाका है भैया? करनैल सिंह, जिस पर पच्चीस हजार का इनाम है। वो तो बहुत भयानक डाकू है भैया, हत्या करने में उसे मिनट भर नहीं लगता, कांपती आवाज में सोनल बोली। थोड़ी देर कुछ सोचती रही, फिर बोली, भैया जब पुलिस को मालूम है कि करनैल सिंह इस इलाके में रहता है तो उसे पकड़ क्यों नहीं लेती?
सोनल ने बड़ा अजीब पहाड़ी जंगल है, इसमें डाकुओं को खोज पाना आसान नहीं। कहते हैं डाकू करनैल सिंह के इस इलाके में सात ठिकाने हैं और हर दिन वो नए ठिकाने पर होता है। पुलिस ने दो ठिकानों को खोजकर नष्ट कर दिया था। गोला बारूद, माल असबाब जब्त कर लिया था, पर उसके गिरोह का एक भी डाकू पकड़ा नहीं गया। बाद में नष्ट हुए ठिकानों से दूर और अलग दो नए ठिकाने फिर बना लिए होंगे। बड़ा चालाक डाकू है ये करनैल सिंह। हाँ सोनल, पुलिस कार्यवाही का भी इसे हर बार पता चल जाता है। कई बार पुलिस फोर्स को खाली हाथ लौटना पड़ा। जिस दिन हथियारबंद पुलिस के दस्ते जंगल में उतरते हैं, उस दिन वो अपने पूरे दल के साथ न जाने कहाँ गायब हो जाता है कि पुलिस हैरान रह जाती है। लगता है इस जंगल में जमीन के भीतर कोई सुरंग या तहखाना है। डाकू करनैल सिंह अपने साथियों के साथ उसी में चला जाता होगा। जियो सोनल, कितनी पते की बात कही है तुमने। मोहित चहक उठा, फिर एकदम किसी सोच में डूब गया। अचानक उसे एक पुस्तक याद हो आई थी, भारतीय मंदिरों की कहानी। पिछली गर्मियों की छुट्टियों में पढ़ी थी उसने। पुस्तक इतनी दिलचस्प और जानकारी से भरी हुई थी कि दो बार पढ़ने पर भी चैन नहीं पड़ा तो तीसरी बार पढ़ डाली। उस पुस्तक में चंद्रगढ़ के राज मंदिर की कहानी भी थी। वो मंदिर ऐसे ही पहाड़ियों में बना हुआ था। मंदिर के नीचे एक बहुत बड़ा तहखाना था, जिसका रास्ता घने जंगल के भीतर बनी एक चार पांच मील लंबी सुरंग से होकर जाता था। सोनल, हाँ भैया, कहीं इस मंदिर के नीचे भी तो तहखाना नहीं है जिसमें डाकू आकर छिप जाते हों? हो सकता है पुराने मंदिरों के नीचे तहखाने पाए ही जाते हैं। तब तो इस पंडित को भी मालूम होना चाहिए। एक बात और भी है, इसके लिए रोज कोई डाकू खाना लेकर आता होगा। उसका पीछा करने से डाकुओं के उस दिन के पड़ाव का पता चल सकता है, मोहित ने कहा। फिर तो हमें पंडित की निगरानी करनी चाहिए भैया। ऑल राइट सोनल, आज से ही अपना काम शुरू, मोहित ने कहा और उठ खड़ा हुआ। चलो अंकल के पास चलते हैं। भैया, मैं देवी माँ के दर्शन कर रहा हूँ। टाइगर भैया और डॉली दीदी के लौटने की मनोती भी मांग लूंगी। सोनल उठ गई। जिस जगह देवी माँ की मूर्ति थी वो भाग कुछ गहराई में बना था। सोनल सीढ़ियां उतरकर ठीक देवी माँ के सामने पहुंच गई। कुछ देर खड़ी रही, फिर घुटनों के बल बैठकर बोली, माँ, तुम सबकी माँ हो और हर माँ अपने बच्चों को बहुत प्यार करती है। हम चारों छोटे छोटे बच्चे हैं। हमारी चौकड़ी सारी दुनिया में मशहूर है। ये चौकड़ी टूटने नहीं पाए माँ।
ध्यान रखना अपने बच्चों का। टाइगर भैया और डॉली दीदी को जल्दी भेज दो। मेरा उनके बिना दिल ही नहीं लगता। देखना माँ, मैं तो तुम्हारे द्वारे पहली बार आई हूँ। निराश मत करना माँ। और सोनल की आंखों से दो मोटे मोटे आंसू ढलक कर गालों पर ठहर गए। उसने हाथ जोड़े और माथा टेक दिया। कुछ देर ऐसे ही रही और फिर जैसे ही गर्दन उठाई, चौंक पड़ी। देवी माँ के पैरों से सोने का पतरा थोड़ा सा उधड़ा हुआ था और काला लोहा झांक रहा था। अरे, ये क्या हुआ? वो बुदबुदाई। उसने सुन रखा था कि सोन मंदिर में देवी की ठोस सोने की मूर्ति स्थापित है। वो एकदम उठ पड़ी और दौड़ते हुए आंगन बरामदा पार कर सीढ़ियां उतरती हुई चिल्लाई, अंकल अंकल। कर्नल विनोद खड़े थे। उसकी तरफ मुड़कर बोले, क्या बात है बेटे? अंकल, देवी माँ की मूर्ति लोहे की है। वो पास आते हुए बोली। क्या मतलब? पंडित चौंक कर बोला। हाँ पुजारी चाचा, वो लोहे की है, उस पर सोने का पतरा चढ़ा है। सोनल खड़ी हाफ रही थी। ऐसा कैसे हो सकता है? पंडित रमते राम के माथे पर हैरानी और परेशानी की रेखाएं खिंच गई। मैं सच कह रही हूं पुजारी चाचा। तो फिर असली मूर्ति कहाँ गई? डाकू ले गए होंगे। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। जो देवी माँ को पूजते हैं वो उन्हें चुराने का पाप नहीं कर सकते। तो क्या डाकू पूजा करने आते हैं? वो पता नहीं कब आते हैं और कब चले जाते हैं। एक दो बार मैंने उन्हें देखा है। पंडित रमते राम जानता था कि इनसे झूठ बोलने में कोई लाभ नहीं। बाल की खाल निकाल लेते हैं ये बच्चे। अति सतर्क होकर गोल मटोल उत्तर देने लगा। आपको डर नहीं लगता? उनकी पूजा में रुकावट डालूं तो मार नहीं देंगे क्या मुझे? हाँ, ये तो है, सोनल बोली। आप खाना कैसे खाते हैं? मोहित ने अचानक प्रश्न किया। लो और सुनो, मुंह से खाते हैं। नहीं, आता कहां से है? भगवान राम चौदह बरस वन में रहे, कंदमूल फल खाते रहे। हम ऐसा ही करते हैं और झरने का पानी पीते हैं। भगवत भजन और देवी माँ की सेवा में समय कट ही जाता है। कहते तो ठीक है पुजारी चाचा, लेकिन देवी माँ की मूर्ति? पंडित रमते राम का हाल सचमुच बुरा था। मोहित को आश्चर्य हुआ, अगर ये व्यक्ति डाकुओं से मिला है तो मूर्ति के चोरी हो जाने से क्यों परेशान है? इसके लिए तो ये मामूली सी बात होनी चाहिए। चलो देखते हैं, कर्नल विनोद ने कहा और आगे आगे चल दिए। कुछ ही देर में वे देवी माँ के सामने थे। कर्नल विनोद और मोहित ने हाथ जोड़े। सोनल ने आगे बढ़कर वो स्थान बताया जहां से लोहा झांक रहा था। पंडित रमते राम ताक से दीपक उठा लाया और देवी माँ के पैरों की तरफ देखते ही हैरान रह गया। मूर्ति सचमुच लोहे की थी।
अरे मेरी माँ, ये क्या हुआ? उसने दीपक रखकर अपने बाल नोच लिए। पुजारी चाचा, दीपक के लिए तेल कहाँ से आता है? सोनल ने एक सहसा प्रश्न किया। मास में दो चार भक्त आते हैं, चढ़ा जाते हैं तेल भी, काम चल ही जाता है, वो बोला। तो दर्शन के लिए लोग यहाँ आते हैं क्या? हाँ, कहा ना दो चार बस। उन्हें डर नहीं लगता क्या? डरते हैं, सब डरते हैं, बंदोबस्त से चलते हैं सब। बंदूक पिस्तौल होती है पास में, कभी कोई शिकारी, कभी कोई वनस्पति पर रिसर्च करने वाले आ जाते हैं। बहुत पूछताछ कर ली, अब मूर्ति के बारे में भी सोचो। पंडित रमते राम ने कहा और बड़बड़ाता हुआ बाहर निकल गया। मूर्ति की चोरी की घटना ने कर्नल विनोद और दोनों बच्चों को भी हैरानी में डाल दिया था। कौन चुरा सकता है मूर्ति? कर्नल विनोद बाहर की तरफ बढ़ते हुए बोले। कोई भी जो यहाँ आया होगा। नहीं, मूर्ति उसने चुराई होगी जो कम से कम तीन बार मंदिर में आया होगा, कर्नल विनोद बोले। शुरू में वो मूर्ति देखकर ललचाया होगा, दूसरी बार नाप खोज की होगी, तीसरी बार में असली मूर्ति से नकली को बदल दिया होगा, कर्नल विनोद ने कहा। वे आंगन में आ गए थे। पंडित रमते राम दीवार के पास खड़ा था और ना जाने क्या बुदबुदा रहा था। पुजारी चाचा, क्या देवी माँ के कक्ष का द्वार ऐसे ही खुला पड़ा रहता है? सोनल ने पूछा। नहीं, लकड़ी के द्वार पर लोहे का जंगला है जिसमें नंबरों वाला ताला लगता है, जिसके नंबर सिर्फ मुझे ही पता है, वो बोला। ऐसा कोई आदमी है जो दो से अधिक बार दर्शन के लिए आया हो? मोहित ने पूछा। इस महीने एक विदेशी जोड़ा चार बार आया था। मार्गरेट का कहना था कि वो जंगली वनस्पति पर रिसर्च कर रही है। उसके साथ उसका पति पीटर जॉर्ज हर बार आया। और कोई? शहर का सूरजमल कसेरा भी तीन बार आया। और और कोई नहीं। सूरजमल कसेरा वही तो नहीं जो चोरी के बर्तन वगैरह खरीदता है और एक बार जेल भी काट चुका है? कर्नल विनोद ने पूछा। हाँ वही। अंकल, कहीं उसी ने तो चोरी नहीं की? कुछ कह नहीं सकते, बड़ा पेचीदा मामला है। मंदिरों से मूर्तियां चोरी होने या उनके जवाहरात के गहने गायब होने की खबरें सुनने पढ़ने को मिलती रहती हैं, पर यह मामला कुछ अलग ही लगता है। हाँ हाँ, एक बात और बताइए पंडित जी, कर्नल विनोद ने कुछ याद करके पूछा। पूछिए। आपको आज ही इस बारे में पता चला कि मूर्ति चोरी हो गई, ये तो किसी भी दिन जान सकते थे। कैसे भला? पुजारी लोग भगवान की प्रतिमा को रोज स्नान कराते हैं।
हाँ, मैं तीन लोटा जल डालता हूँ, आंखें बंद कर मंत्रों का जाप करता जाता हूँ। पूजा आरती के समय भी अधिकतर आंखें बंद ही रखता हूँ, कभी ध्यान नहीं गया उधर। पंडित रमते राम ने कहा। फिर एकदम चौंक कर बोला, ओहो कर्नल साहब, एक दिन मुझे मूर्ति अपनी जगह से कुछ सरकी हुई लगी थी और मैंने देवी माँ को यथास्थान कर दिया। तनिक भी नहीं सोचा कि हे माँ, उस दिन तो वो जोड़ा आया था और सूरजमल कसेरा भी। पंडित रमते राम फिर अपने बाल नोचने लगा था। उसके चेहरे पर घबराहट की काली बदलियां भी छाई हुई थी। फिर तो बात साफ हो गई, मोहित ने जल्दी से कहा। हाँ हाँ, उनमें से कोई चोर होगा, पंडित रमते राम ने एकदम कहा। सूरजमल को तो पकड़ा जा सकता है, लेकिन अंकल, मार्गरेट और पीटर ने मूर्ति चुराई होगी तो उन्हें कैसे ढूंढेंगे? सोनल ने प्रश्न किया। हाँ पंडित जी, क्या मार्गरेट ने कुछ बताया था कि वो किस यूनिवर्सिटी की रिसर्च स्कॉलर है? कर्नल विनोद ने पूछा। नहीं, ये तो नहीं, पर हाँ पीटर कह रहा था कि वो तीन मास से शहर के होटल डीलक्स में ठहरे हुए थे, पंडित रमते राम बोला और धम से वहीं चबूतरे पर बैठ गया। ऑल राइट, फिर तो होटल से उनका स्थायी पता मालूम हो जाएगा, सोनल बोली। कोई जरूरी नहीं है सोनल, चोर लोग कहीं भी अपना सही पता नहीं बताते, मोहित ने कहा। फिर कर्नल विनोद पड़ाव पर चले गए। मोहित और सोनल बरामदे में आ बैठे। उन्हें टाइगर और डाली की डॉली की बहुत याद आ रही थी। वे होते तो इस समय मूर्ति चोर के बारे में मीटिंग करते। उन्हें पूरी आशा थी कि टाइगर भैया दिमाग के घोड़े दौड़ाते हुए अवश्य मूर्ति चोर तक पहुंच जाते। टाइगर और डॉली को डाकुओं ने एक पेड़ के साथ रस्सी से बांध दिया था। उनका सारा सामान पास ही एक तरफ पड़ा था। रिवॉल्वर, चाकू, डॉली की एयर गन सब कुछ छीनकर उन्हें निहत्था कर दिया था। दोपहर को सभी डाकुओं ने खाना खाया, उन्हें भी खिलाया गया। जब वे दोनों खा रहे थे तब चार डाकू अपनी बंदूकों के साथ उन्हें घेरे हुए थे। पानी पिलाकर दोनों को फिर बांध दिया। दोपहर बाद चाय दी गई। चाय इतनी कड़वी थी कि डॉली ने कुल्ली कर दी और मग फेंक दिया। ये कोई चाय है डाकू अंकल? डॉली ने चिल्लाकर कहा। चाय नहीं तो क्या दूध है? डाकू खिसिया गया। डॉली, छोड़ो ये सब, यहाँ जैसा मिलेगा वैसा ही तो देंगे। इस जंगल में इनकी मम्मी तो है नहीं जो मलाई वाली चाय बनाकर दे सके, टाइगर ने हंसकर कहा। सब पता चल जाए बच्चों, मंदिर में चढ़ावे के बाद सरदार तुमको छोड़ने वाले नहीं। तुम जैसे खतरनाक लोगों से निपटना सरदार को बहुत आता है, डाकू ने गुस्से में भरकर कहा।
हम खतरनाक कैसे हो गए अंकल जी? डॉली बास नहीं आई। तुम चारों जासूस बच्चों ने चैन हराम कर दिया है। चोरी डकैती तस्करी में अड़चने आने लगी हैं। ढेरों अपराधी शहर और इलाका छोड़कर भाग चुके हैं, डाकू बोला। अंकल जी, तुम तो अच्छे और शरीफ डाकू लगते हो, तभी तो इतनी समझदारी की बात करते हो। तुम्हारी गिरफ्तारी के बाद मैं तुम्हें सरकार से इनाम दिलवाऊंगी, डॉली ने भोलेपन से कहा। चुप करो डॉली, टाइगर झुंझला उठा। डॉली ने अपने होंठ भींच लिए। डाकू दूर पत्थर पर जा बैठा और बीड़ी सुलगाने लगा। दोपहर ढल रही थी और शाम करीब आती जा रही थी। डॉली ने धीरे से कहा, भैया, सारा दिन निकलता चला जा रहा है और तुमने छूटने की कोशिश नहीं की। उधर अंकल मोहित और सोनल बड़ी चिंता कर रहे होंगे। हाँ, ये सब मैं भी सोच चुका हूँ। फिर भाग निकलने की तरकीब सोचे। नहीं, इसकी कोई जरूरत नहीं। क्यों? हम भाग निकले तो ये लोग होशियार हो जाएंगे। फिर क्या मंदिर में चढ़ावा चढ़ाने नहीं जाएंगे? जाएंगे, जरूर जाएंगे। ये डाकू लोग ऐसे ही सनकी होते हैं, जिस देवी के भक्त होते हैं उस मंदिर में जाकर ही रहते हैं। बात मेरी समझ में नहीं आई टाइगर भैया। ऐसा है कि ये लोग हमें बंदूकों से कवर करके मंदिर में जाएंगे। ऐसी हालत में इनकी सावधानी और सतर्कता ढीली पड़ जाएगी। दूसरे, हमारे लोग दो मोर्चों पर होंगे। एक तरफ डैडी के साथ मोहित और सोनल, दूसरी तरफ इनके बीच मैं और तुम। बात तो पते की है टाइगर भैया, लेकिन उन्हें ये तो मालूम नहीं है कि डाकुओं की क्या चाल है। अब इसका क्या किया जाए? तभी दो डाकू उनके पास आए और रस्सियां खोलने लगे। दूर बैठा डाकू भी पास आ गया। तुम अपना सारा सामान समेट लो, एक डाकू बोला। दूसरे डाकू ने आगे बढ़कर उनके सामान में से रिवॉल्वर, एयर गन और चाकू अपने कब्जे में कर लिए। ये हमारा सामान है डाकू अंकल, डॉली ने कहा। हथियार नहीं मिलेंगे? टाइगर और टॉली ने समझ लिया कि अब बचे खचे सामान को समेटना ही बेहतर है और वो जल्दी से जल्दी समेटने में लग गए। डॉली ने अपनी छड़ी उठाई और एक डाकू के सामने पहुंचकर बोली, ये भी ले लो। क्यों? डाकू ने चौंक कर पूछा। ये भी हथियार हैं। डाकू हंसने लगा। अरे हंसते हो, तुमने वो दोहा सुना होगा अंकल। कौन सा? वही, या लाठी में गुण बहुत है सदा राखिए संग।
बड़ी शैतान छोकरी है, डाकू और जोरों से हंसने लगा। ठीक है डाकू अंकल, हंस लो, बाद में मुझसे मत कहना कि बताया नहीं। सामान समेटने के बाद तीनों डाकू उन्हें लेकर सरदार के पास आए। ये वही जगह थी जहां फूस की झोपड़ी के सामने खटोले पर डॉली को बांधकर डाला गया था। वहां ढेर सारे डाकू थे। डाकू सरदार खटोले पर बैठा हुक्का गुड़गुड़ा रहा था। आ गए बच्चों, शाम होने वाली है, अब चलना होगा। वहां पहुंचते पहुंचते अंधेरा हो जाएगा। डाकू करनैल सिंह ने पास खड़े दूसरे डाकू को पकड़ा दिया। आओ मेरे पास बैठो, दो मिनट सुस्ताकर फिर चलते हैं। ओ, आप कितने अच्छे डाकू हैं अंकल, डॉली ने कहा और लपक कर सरदार की बगल में बैठ गई। टाइगर भी दूसरी बगल में जा बैठा। थोड़ी देर में ही एक डाकू थाली लिए आया। थाली में एक नारियल, फूल, धूप और अगरबत्तियां थी। एक और डाकू दूसरी थाली लाया। उसमें चार सोने के कड़े, एक हार और नोटों की दो मोटी गड्डियां थीं। डाकू करनैल सिंह उठ खड़ा हुआ। कूच करो मेरे शेरों, वो दहाड़ा। कल का दिन कौन से ठिकाने पर गुजारेंगे सरदार? एक डाकू ने पूछा। नंबर तीन, सुग्गा और बल्लू को भेज दो, रोटी पानी का जुगाड़ कर रखेंगे, सरदार ने कहा। रात कहाँ धावा बोलेंगे सरदार? एक और डाकू ने पूछा। सुमेर गांव के चौधरी के घर, रास्ते में स्कीम बनाकर सबको समझा दो, उसने कहा और टाइगर वो डॉली की तरफ मुड़ा। चलो रे बच्चों, बहुत सुस्ता लिए। टाइगर और डॉली उठ गए। चार डाकुओं ने उन्हें घेर लिया। काफला आगे बढ़ा। रात घिर आई थी। चार बादलों में छिपा हुआ था। एक बार बादलों की ओर से निकला तो चांदनी छिटक गई। टाइगर ने गर्दन उठाकर ऊपर देखा तो मंदिर का कलश चांदनी में चमक रहा था। तभी चांद वापस बादलों के देश चला गया और अंधेरा फिर छा गया। कुल अठारह डाकू थे। सरदार उन्नीसवां था। दो डाकू ठिकाने नंबर तीन की तरफ चले गए थे। टाइगर का दिमाग उस ठिकाने को लेकर ही उलझा हुआ था। सुग्गा और बल्लू दक्षिण दिशा की ओर गए थे। टाइगर को भी मालूम था कि दुर्दांत डाकू करनैल सिंह के साथ ठिकाने हैं। उनकी बातों से ये बात भी खुल गई कि वो ठिकाने और डाका डालने का प्रोग्राम पहले से कभी किसी को नहीं बताता। जब कोच का समय होता है तभी सब जान पाते हैं। सरदार के आगे आगे लाखन चल रहा था। उसके हाथ में वायरलेस था। अभी कुछ ही कदम आगे बढ़े थे कि पी पी की आवाज गूंजने लगी। टाइगर ने चौंक कर देखा, आवाज वायरलेस से आ रही थी। कौन? लाखन स्पीकर से मुंह लगाकर बोला। हाँ हाँ महाराज, मैं लाखन बोल रहा हूं। लाखन, पीटर आया था। क्या बोलता है? किसी भी कीमत पर मांगता है। सरदार नहीं मानेंगे। बात तो करो। बात के साथ ही मौत समझो।
मैंने भी बरसों सेवा की है, अब मेरा बेटा कर रहा है। मैं तो राजी हूँ, बेटे को भी कर लूंगा। सरदार को तुम पटाओ। महाराज, मुझे सुनहरी मौत देने के पीछे क्यों पड़े हो? अरे, इतनी बड़ी रकम कोई नहीं दे सकता। अच्छा अच्छा, अब बंद करो, सरदार करीब आ रहे हैं। ओवर एंड ऑल, लाखन ने कहा। हेलो हेलो हेलो, आवाजें आती रही, फिर ठंडी हो गई। डाकू लाखन सिंह ने पास आते हुए पूछा, कौन था रे लाखन? महाराज थे सरदार। क्या कहता है पंडित? पुलिस के बारे में बता रहे थे। गश्त? हाँ सरदार। आज रात किस तरफ दबिश है? पूरब की दिशा में। फिर तो सुमेर गांव का धावा समझो सफल हुआ, डाकू लाखन सिंह ने कहा। टाइगर ने वायरलेस पर सारी बातें सुनी थी। वो महाराज, सेवा बेटा जैसे शब्दों के उच्चारण से समझ गया था कि पंडित दीनदयाल ही लाइन पर था। उसे आश्चर्य हुआ कि पंडित डाकुओं से बहुत गहरे तक जुड़ा है, इतना कि उसके पास वायरलेस सेट भी है। लेकिन पीटर, बड़ी रकम और सुनहरी मौत ने उसे उलझाकर रख दिया था। पता नहीं क्या था जिसके बारे में सरदार के सामने एक शब्द भी बोलना चाहता था। बार बार उसके दिमाग में सुनहरी मौत ही मंडरा रही थी। उसने सिलसिले से फिर सारे शब्दों को जोड़ना चाहा, लेकिन वो फिर टूट गए। रहस्य था कि और भी गहरा होता जा रहा था। तभी सरदार ने दबी आवाज में कहा, सब थोड़ा थोड़ा फूट कर चलो, कोई आहट ना हो, सावधानी से। उस कनलुए के पास चेन गन भी है, फौजी आदमी है, डर खौफ नहीं उसे। बहुत अच्छा सरदार, लाखन ने कहा और थोड़ी ही देर में कानाफूसियां कर सबको होशियार कर दिया। पंडित का पड़ाव मंदिर का पड़ाव बिल्कुल निकट था। दोनों टेंट तने थे और फोर टाइगर्स फ्लैग हवा के झोंकों से फड़फड़ा रहा था। चारों तरफ सन्नाटा बिछा हुआ था। टाइगर ने सोचा, मोहित और सोनल टेंटों में पड़े खर्राटे ले रहे होंगे और डैडी उनके बीच वाली जगह में घास फूस का बिस्तर बिछाकर सो रहे होंगे। कर्नल विनोद फौजी थे, उन्हें इस तरह के बिस्तर पर रात गुजारने की आदत थी, लेकिन दूसरे क्षण ही उसने सोचा कि अभी अधिक रात नहीं हुई है, इतनी जल्दी सोने वाले नहीं हैं। उसे ये भी ख्याल आया कि डॉली के साथ उसके भी गायब हो जाने से तीनों को नींद आने का सवाल ही नहीं उठता था। तभी उसने देखा कि दोनों टेंटों से दो छोटे कद के साए निकले और तेज तेज कदमों से मंदिर की तरफ बढ़े। टाइगर भैया, मोहित और सोनल, डॉली फुसफुसाई। हाँ, मैं देख रहा हूं, टाइगर बोला।
दोनों कहाँ जा रहे हैं? मंदिर में। क्यों? अरे हम लोग रातों में जब इस तरह निकलते हैं तो किसी शक पर खोजबीन के लिए ही जाते हैं। ओ, डॉली ने कहा और महसूस किया कि डाकुओं ने भी मोहित और सोनल को देख लिया है। रोको इन्हें लाखन, डाकू सरदार ने कहा। लाखन ने पिस्टल निकालकर हवा में फायर किया। मोहित और सोनल झाड़ियों में कूद गए। कोई फ़ायदा नहीं, तुम्हारे दो आदमी हमारे साथ हैं और बंदूकों को नाले इन पर टिकी हुई हैं, लाखन ने चिल्लाकर कहा। मोहित और सोनल को शायद विश्वास नहीं हुआ था, इसलिए कोई जवाब नहीं मिला। घना सन्नाटा बिखरा रहा कुछ पल। कर्नल साहब, जहाँ कहीं भी हो हथियार डालकर सामने आ जाओ। हमारी बात पर भरोसा नहीं तो लो, अपने बच्चों की आवाज़ सुन लो। लाखन सिंह ने फिर ऊँची आवाज़ में कहा, बोलो रे बोलो, निकालो आवाज़ अपनी, सरदार ने टाइगर के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा। मोहित और सोनल, हम डाकू करनैल सिंह के कब्जे में हैं, टाइगर ने चिल्लाकर कहा। हमारे हाथ पीछे बंधे हैं, डॉली भी चिल्लाई। डैडी कहाँ है? डैडी, सचमुच हम इनके चंगुल में फंसे हैं। ये उन्नीस हथियारबंद डाकू हैं अंकल। हमारी जान की परवाह मत करना डैडी। हथियार मत डालना अंकल। ए, चुप करो दोनों, तुमसे ज़्यादा अकल रखे हैं कर्नलवा कर्नल वाह तुम्हारे कहने से नहीं अपनी अकल से काम लेगा फौजी। सरदार ने दोनों हाथों से उनकी गर्दनें दबोच कर झिंझोड़ दिया। तकलीफ़ से डॉली की आँखें भर आई, पर उसने दांत भींचकर अपनी करार रोक ली। जानवर मत बनो सरदार, देखते नहीं डॉली कितनी छोटी बच्ची है। टाइगर को गुस्सा आ गया। चल चल, बड़ा आया हमदर्दी दिखाने वाला। सरदार बोला, इतनी ही हमदर्दी है तो ले, अब दिखा हमें, उसने कहा और एक झपाटा मारकर डॉली को गिरा दिया। डॉली चीखी और सिसक उठी। टाइगर बर्दाश्त नहीं कर सकता था। हद हो चुकी थी अब। वो किसी चीते की तरह उछला और पीछे पलटकर सरदार के चेहरे पर अपने सिर को टक्कर मार दी। सरदार उलट गया। टाइगर रुका नहीं। वो फिर उछला और अपने जूते की दो तीन ठोकरें उसके पेट में जड़ दी। अगर वो खुला होता तो तूफ़ान मचाकर रख देता। नहीं टाइगर भैया, इनसे मत भिड़ो। ये उन्नीस है और हथियारों से लैस है, डॉली कराती हुई चीखी। तब तक चार डाकुओं ने टाइगर को दबोच लिया था। वो किसी नाक की तरह फुंकार रहा था। उसकी आँखों में खून उतरा हुआ था। सरदार थूकता हुआ उठ रहा था। उसका चेहरा घायल हो गया था और पेट में टीसे सी उठ रही थी। उसकी काली पगड़ी दूर जा पड़ी थी।
अभी वो उठ भी नहीं पाया था कि दो शेरों के दहाड़ने की आवाजें गूंज उठी। टाइगर और डॉली तुरंत समझ गए। मोहित के जेब में हमेशा पॉकेट टेप रिकॉर्डर रहता था। ये उसी का कमाल है। इन शेरों की दहाड़ वे कई बार सुन चुके थे, पर टाइगर को आश्चर्य हुआ। मोहित और सोनल सामने वाली झाड़ियों में कूदे थे और आवाजें बिल्कुल पीछे से आ रही थी। शेरों की दहाड़े सुनकर सरदार का ध्यान बट गया था, वरना टाइगर से बदला अवश्य लेता और डाकुओं का बदला जान से हाथ धो बैठने तक चला जाता है। चौकन्ने हो जाओ, ससुरे इधर आए तो गोलियां पर उठा लेना। जाने कहां से आ मरे ये शेर, डाकू सरदार ने कहा। इस बीच वो काफी आगे बढ़ाए थे। पीछे दूसरी तरफ की झाड़ियों से कोई उछला। ये भारी पत्थर था। एक साथ तीन चार गोलियां टकराई और पत्थर टुकड़ों में बिखर गया। झाड़ियों में उसी स्थान से कोई रेंग कर बाहर निकला और दूसरे ही क्षण वो सरदार के पीछे था। उसके हाथ में स्टेन गन थी। ये मोहित था जो झाड़ियों में रेंगता हुआ पीछे की तरफ चला आया था। झाड़ियों में ही कहीं टेप रिकॉर्डर लिए सोनल छिपी थी। शेरों के दहाड़ने की आवाजें लगातार आ रही थी। इन्हीं दहाड़ों की वजह से झाड़ियों की सरसराहट डाकू डाकू नहीं सुन पाए और मोहित को मौका मिल गया। डाकुओं, मेरे हाथ में स्ट्रेन गन है और मैंने तुम्हारे सरदार को कवर कर लिया है। सब अपने हथियार डाल दो, वरना सरदार को भून दूंगा। मोहित शेर की तरह दहाड़ा। फेंक दो हथियार। डाकू सरदार समझ गया था कि बाजी उसके हाथ से निकल गई है। उसे गर्दन पर स्टेन गन की नाल का ठंडा स्पर्श महसूस हो रहा था। शेरों की दहाड़ बंद हो गई। दूसरे ही क्षण सोनल टेप रिकॉर्डर लिए झाड़ियों से बाहर आ गई। बाय फॉर सरदार जी, आज मैंने डाकुओं को शेर की आवाज से डरते देखा। ए, ये देखो टेप रिकॉर्डर, शेर इसमें दहाड़ रहे थे, सोनल ने कहा और टेप रिकॉर्डर ऑन कर दिया। शेर फिर दहाड़ने लगे। सोनल कूदती हुई खिलखिला रही थी। सभी डाकू उकड़ू बैठ जाओ, मोहित गुर्राया। डाकू बैठ गए। सोनल, टाइगर भैया और डॉली दीदी के हाथ खोल दो, मोहित ने उससे कहा। सोनल ने टेप रिकॉर्डर बंद करके जेब के हवाले किया और उन दोनों के हाथ खोल दिए। डैडी कहाँ है सोनल? टाइगर ने चिंतित स्वर में पूछा। टाइगर भैया शाम तक तुम्हारी प्रतीक्षा करके शहर चले गए। रात में ही पुलिस फोर्स लेकर लौटेंगे। अंकल को तुम्हारी बहुत चिंता थी। वो चाहते थे कि रात से ही तुम्हारी खोज शुरू कर दें, सोनल ने उत्तर दिया।
और तुम्हें अकेला छोड़ गए? डॉली ने कहा। नहीं, हमें तो पंडित रमते राम के हवाले कर दिया था और हम मंदिर के अंदर उनकी कोठरी में थे, सोनल ने बताया। गोलियों की आवाज़ सुनकर भी पंडित जी बाहर नहीं आए, टाइगर ने अगला सवाल किया। हमने उन्हें क्लोरोफॉर्म सुंघाकर बेहोश कर दिया, मोहित ने कहा। क्यों? टाइगर ने पूछा। हम मंदिर का तहखाना ढूंढना चाहते थे, पंडित जी रोड़ा अटकाते, सोनल बोली। अंकल स्टेनगन मुझे दे गए थे कि खतरा महसूस करो तो इस्तेमाल करने से मत हिचकिचाना, मोहित ने कहा। लेकिन तुम दोनों जब झाड़ियों में कूदे, तब तो हाथ में स्टेन गन नहीं थी, डॉली ने पूछा। दीदी, मैंने गले में लटका रखी थी, पीछे से कैसे दिखती? आज इस स्टेन गन ने तो कमाल कर दिखाया, मोहित चहक कर बोला। शाबाश, मोहित और सोनल, तुरंत फुरत निर्णय लेकर कार्यवाही करने की तुम्हारी क्षमता की दाद दिए बिना मैं नहीं रह सकता। मुझे आज कहना पड़ेगा कि तुम दोनों भी जासूसी के काम में चुस्त होते जा रहे हो, टाइगर ने कहा और मोहित के पास आ खड़ा हुआ। लाओ, मुझे दो स्टेन गन। मोहित ने स्टेन गन पकड़ा दी। टाइगर गरजा, सरदार, मेरा निशाना इन तीनों से बढ़िया है। कोई चालाकी करने की कोशिश मत करना और तुम सब भी सुन लो। एक लाइन में खड़े हो जाओ, सब जने। सभी डाकू तुरंत एक लाइन में खड़े हो गए। अब तुम तीनों इन्हीं की रस्सियों से इनके हाथ बाँध दो और एक बड़ी रस्सी सबकी कमर में बांधकर इनकी रेल तैयार करो। जल्दी, पाँच मिनट में सब हो जाए, टाइगर ने कहा। डॉली और मोहित और सोनल अपने काम में जुट गए। उनके निपटने पर टाइगर फिर बोला, मोहित, अब तुम इस डाकू सरदार के हाथ भी कस दो। मोहित ने झपट कर करनैल सिंह के कंधे से रस्सी खींची और पीछे की तरफ़ बाँध दिए। अब क्या करे टाइगर भैया? डॉली ने पूछा। सारी बंदूकें इकट्ठी करके रस्सी से एक गट्ठर सी बाँध दो और तीनों मिलकर खाई में फेंक दो, टाइगर ने कहा। वे तीनों हथियार फेंक कर लौटे। सभी डाकुओं की जामा तलाशी ली। चाकू छुरियाँ मिली, वो भी खाई में उछाल दी। दो पिस्तौलें मिली, एक मोहित और दूसरी डॉली ने ले ली। अरे हाँ, तुमने ये तो बताया ही नहीं कि तुम दोनों टेंटों में क्या कर रहे थे, टाइगर ने एकदम पूछा। मुझे अपनी टॉफियाँ लेनी थी, सोनल बोली। और मुझे मुंशी प्रेमचंद की कहानियों की किताब लेनी थी। उसकी एक कहानी पर हम नाटक बनाने वाले हैं, टाइगर भैया। सोचा तहखाने की खोज से निपट कर पढ़ता रहूँगा और अंकल की राह देखता रहूँगा, मोहित ने कहा।
ऑल राइट, सुनो, अब तुम लोग, उसने डाकुओं से कहा, अपनी रेल मंदिर की तरफ़ चलाओ एकदम, देरी की तो सबको भून कर रख दूँगा। और सारे डाकू हट बढ़ाकर चल दिए। थोड़ी देर में ही उन्होंने सब डाकुओं को पुजारी की कोठरी में बंद करके बाहर से कुंडी चढ़ा दी और बरामदे में आ बैठे। पहले टाइगर ने अपने और डॉली के साथ एक एक कर सारा किस्सा सुना दिया। फिर मोहित ने अपनी कहानी सुनाई। वे लोग घेरा बनाए बैठे थे। चाँद कभी बदलियों की ओट में चला जाता तो अंधेरा छा जाता और निकलता तो चांदनी छिटक पड़ती। मोहित ने सुरंग और तहखाने को लेकर जो कुछ भी सुनाया, उससे टाइगर का माथा ठनका। उसे समझने में देर नहीं लगी कि मंदिरों के पुजारी या मठाधीश आदि ऐसे तहखानों का राज अवश्य ही जानते हैं। पंडित दीनदयाल और अब रमते राम तहखाने का रास्ता ना जानते हो, ऐसा हो ही नहीं सकता था। ये तो स्पष्ट था कि मूर्ति चोरी हुई है। चोरी दीनदयाल, रमते राम, पीटर और मार्गरेट ने नहीं की, ये भी साफ़ हो गया था। टाइगर अब सुनहरी मौत का अर्थ समझ चुका था। अगर लाखन सिंह ठोस सोने की मूर्ति चुराकर दीनदयाल की मार्फत पीटर को बेच देने की बात भी ज़ुबान से निकालता तो सरदार करनैल सिंह उसे मौत की नींद सुला देता। यही थी सुनहरी मौत। डाकू सरदार देवी माँ का भक्त था, भला वो इस पाप को कैसे सह लेता। मूर्ति दीनदयाल ने नहीं चुराई थी, क्योंकि वो सौदा पटाने को अभी तक बात ही चला रहा था। मूर्ति रमते राम के बलबूते पर भी चोरी नहीं हुई थी, क्योंकि उसका बाप बेटे को राज़ी करने की बात कह रहा था। दूसरे, रमते राम स्वयं हैरान, परेशान और डरा हुआ था। लगता था रमते राम भी डाकू सरदार की वजह से ही डरा हुआ था। मूर्ति पीटर और मार्गरेट के हत्थे भी नहीं चढ़ी थी, क्योंकि पीटर आज सौदे के लिए पंडित दीनदयाल से फिर मिला था और इसी कारण लाखन पर भी शक नहीं जाता। फिर तो चोर सीधा सूरजमल कसेरा राम है। उन्हें यहाँ बैठे हुए और आपस में बातचीत करते काफ़ी देर हो गई थी। एकदम टाइगर बोला, चलो, तब तक तहखाने को ही खोजने की कोशिश करते हैं। ऑल राइट, कुछ नहीं तो बोरियत ऐसे ही दूर हो जाएगी, डॉली बोली और उठ खड़ी हुई। टाइगर कुछ सोचता रहा, फिर उसने पूछा, तुमने पंडित रमते राम को कितना क्लोरोफॉर्म सुंघाया था? अब तक पंडित जी होश में आ चुके होंगे, मोहित बोला। तो फिर पंडित से ही पहले पूछते हैं, डॉली ने अपना विचार रखा। हाँ चलो, लेकिन दरवाज़ा खोलना नहीं है, टाइगर ने कुछ सोचते हुए कहा। क्यों? मोहित ने पूछा।
क्या तुमने उसके हाथ पैर बाँध दिए थे? टाइगर ने उल्टा प्रश्न किया। नहीं तो मोहित बोला, बस यही गलती हो गई है। कैसे? पंडित ने होश में आते ही सबके हाथ खोल दिए होंगे। बिल्कुल ठीक, इसका तो हमें ध्यान ही नहीं रहा। ऐसे में कोई भरोसा नहीं कि हम दरवाज़ा खोलें और डाकू हम पर टूट पड़े। हाँ ये तो है, सोनल बोली। लेकिन टाइगर भैया, हमारे पास हथियार भी तो हैं, डॉली ने कहा। डॉली, अचानक हमला और हमला हो और हमारे हथियारों से चार पाँच डाकू मारे भी जाएँ तो क्या होगा? अब तक तो डाकू सोचे बैठे होंगे कि फांसी चढ़ने से तो अच्छा है कि एक झड़प हो ही जाए। बचे हुए तो भाग ही सकेंगे। ये डाकू कोठरी में बंद रहते तो कुछ कर नहीं सकते। खुलते ही कोई इनका भरोसा नहीं। लेकिन हथियार बंद ढेरों पुलिस आ जाए तो इनकी सिट्टी पिट्टी गुम हो जाए। डाकू लोग हमसे भिड़ने की हिम्मत एक बार कर लेंगे, पर पुलिस से नहीं। ये जानते हैं कि पुलिस इन सबको जान से मार देने में भी नहीं चूकेगी, टाइगर ने विस्तार से समझाया। फिर तो सिर्फ़ दरवाज़ा खटखटाकर ही पूछा जा सकता है, सोनल ने कहा। वे बातें करते हुए पंडित रमते राम की कोठरी के दरवाजे तक आ गए थे। टाइगर ने चेन गन से दरवाज़ा खटखटाया। पंडित रमते राम, क्या तुम्हें तहखाने का रास्ता मालूम है? टाइगर ने ज़ोर से पूछा। हाँ जी, मालूम है। मुझे बाहर निकालो और कानून से माफ़ी दिलवाने का वादा करो तो रास्ता बताऊँ। पंडित रमते राम की आवाज़ आई। ए पंडित, रास्ता मत बताइयो। डाकू सरदार की आवाज़ थी वो। काहे नहीं बताऊँ? रमते राम बोला। वहाँ हमारा माल है, सरदार ने कहा। पकड़े तो गए, पुलिस आने वाली है और तुमको अपने माल की पड़ी है, पंडित रमते राम ने व्यंग्य में कहा। जेल से भागेंगे, तब माल हटाएँगे अपना, सरदार ने गुस्से में भरकर कहा। खाल उधेड़कर पूछेगी पुलिस तो आप ही उगल दोगे, पंडित खिसिया उठा। टाइगर और उनके साथी अंबर की बातें सुन रहे थे। सब अलग अलग ढंग से सोच रहे थे। टाइगर का सोचना था कि अगर पंडित से और पूछा गया तो अंदर सारे डाकू उससे झगड़ा करेंगे। हो सकता है उसे जान से भी मार डालें। चलो बेकार है पूछना, टाइगर बोला। क्यों? डॉली ने प्रश्न किया। रमते राम को खतरा है, क्या पता गुस्से में भरकर डाकू उसे मार ही डाले, टाइगर ने गंभीर स्वर में कहा। ऑल राइट तो चलकर बैठते हैं, डोली बोली। पुलिस अपने आप उगलवाएगी। चारों वापस बरामदे में आकर बैठ गए। टाइगर भैया, मुझे तो नींद आ रही है, सोनल उबासी लेते हुए बोली।
ओके, तुम जाकर टेंट में सो जाओ, टाइगर ने कहा। सोनल उठी और टेंटों की तरफ़ चली गई। उन्होंने देखा कि वो एक टेंट में घुस रही है, लेकिन तभी एक चीख गूंजी। ये क्या? ये तो सोनल की चीख है, टाइगर ने सोचा और स्टेन गन लिए लिए छलांग लगाई। जरा सी देर में वो टेंटों के सामने था। लड़की मेरे कब्जे में है और चाकू इसकी गर्दन पर रखा है। किसी ने गड़बड़ की तो काट दूँगा। आवाज़ सुनकर चौंक उठा टाइगर। ये लाखन था। डॉली और मोहित भी आ गए थे अब तक। क्या हुआ टाइगर भैया? डॉली ने पूछा। अंदर डाकू लाखन है, सोनल को पकड़ लिया है और मारने की धमकी दे रहा है, टाइगर ने चिंतित स्वर में कहा। लेकिन डाकू तो सब अंदर बंद है, मोहित हैरान था। शायद लाखन रस्सियों से बांधने से पहले ही खिसक लिया था। इतने सारे डाकू होने से इधर ध्यान ही नहीं गया। असल में हमें तभी इनकी गिनती कर लेनी चाहिए थी, टाइगर ने कहा। अब क्या होगा? डॉली बोली। पूछते हैं, टाइगर ने गला खंखारा। लाखन, क्या इरादा है तुम्हारा? तुम जब बच निकले थे तो भाग क्यों नहीं गए? अब चला जाऊँगा, वो बोला। तो सोनल को हमें दे दो और जल्दी से निकल जाओ, पता नहीं पुलिस कब आ जाए। डैडी लेने गए हुए हैं, टाइगर ने कहा। जाऊँगा तो बाद में, लाखन की आवाज़ आई। तो पहले क्या करोगे? मुझे देवी माँ की मूर्ति चाहिए। वो तो चोरी हो गई। लाखन हंस पड़ा। सच्ची डाकू अंकल, वो नकली मूर्ति है, डॉली बोली। लाखन और ज़ोर से हंसने लगा। क्या तुम्हें विश्वास नहीं होता? तो सोनल से पूछ लो। सबसे पहले उसने ही पता लगाया था कि मूर्ति किसी ने चुरा ली है, मोहित ने कहा। अपने हथियार ज़मीन पर रखकर दस दस कदम दूर खड़े हो जाओ, मैं बाहर आ रहा हूँ। अगर किसी ने होशियारी दिखाई तो ककड़ी की तरह काट के रख दूँगा गर्दन, लाखन गुर्राया। तीनों ने अपने हथियार जल्दी से ज़मीन पर रख दिए और जो दूर जा खड़े हुए। सोनल को लिए लाखन बाहर निकला। सचमुच उसकी गर्दन पर चाकू रखा था। वो सहमी हुई थी। उसकी आँखों में भय का काला छाया हुआ था। बाहर आकर लाखन फिर गुर्राया। तीन हथियार हैं, चौथा भी ले लो। उसने खूंखार आँखों से टाइगर को घूरा। टाइगर ने होलेस्टर से रिवॉल्वर निकाला और उसी स्थान पर उछाल दिया जहाँ दूसरे हथियार रखे थे। लाखन ने आगे बढ़कर सब हथियार समेटे और कंधे से झोला उतारकर उसमें भर लिए। अब उसके हाथ में स्ट्रेन गन थी। उसने सोनल को छोड़ दिया था। वो भी अपने साथियों की तरफ़ दौड़ गई। ऐसे मौके पर तो अपने डाकू साथियों को बचाने का प्रयत्न करना चाहिए लाखन, टाइगर बोला।
भाड़ में जाए ससुर, डाकू की भी क्या जिंदगानी। एक दिन कुत्ते की मौत मारे जाते हैं या जेल में उम्र भर सड़ते रहते हैं, लाखन बोला। बात तो सही कहते हो फिर। मूर्ति और तहखाने में छिपा माल लेकर निकल जाऊँगा। इनको छुड़ाने का मतलब होगा फिर से डाकू के जीवन में लौट पड़ना। इतना माल होगा मेरे पास कि ज़िंदगी सुख से कट जाएगी। बहुत दूर चला जाऊँगा मैं। लाखन कुछ भावुक हो उठा था। तुम तो बहुत अच्छे डाकू हो। मैं तो समझी थी कि सारे डाकू कमीने होते हैं। डॉली बोली अच्छा अच्छा पीछे घूम जाओ और चल पड़ो मंदिर की तरफ़। लाखन स्टेन गन हिलाते हुए गुर्राया। लेकिन मूर्ति तो चोरी हो गई, टाइगर बोला। पता नहीं तुम मानते क्यों नहीं हो। मंदिर की तरफ़ घूमने से पहले टाइगर ने एक बार फिर कहा, जिसने चुराई है, मैं उसे जानता हूँ, लाखन मुस्कुराया। है, क्या कहते हो? मेरा शक तो सूरजमल कसेरा पर है, टाइगर ने चौंक कर कहा। ठहाका लगाया लाखन ने। वो ससुरा क्या खाक हाथ डालेगा हमारे माल पर? लाखन ने दांत पीसकर कहा। तो फिर किसने चुराई? टाइगर ने पूछा। जो रमते राम को खाना देने आता था। डाकू सरदार के दाएँ हाथ लाखन ठाकुर ठाकुर ने। ओ तो तुमने मूर्ति चुराकर पहले से कहीं छिपा दी है? हाँ बड़े समझदार बच्चे हो, लाखन हंसा। अच्छा अब मैं देरी मत करो, पीछे घूम जाओ सब जने। वे मंदिर की तरफ़ घूमकर चल पड़े। टाइगर पीछे था और उसके पीछे लाखन। सीढ़ियों के पास आकर लाखन ने मंदिर के पीछे चलने को कहा। पीछे दीवार में एक भारी भरकम दरवाज़ा था। लोहे की मोटी सांकल चढ़ी हुई थी। लाखन के कहने पर मोहित ने सांकल खोल दी। लाखन ने उसकी तरफ़ टॉर्च उछाल दी। टॉर्च जलाकर मोहित दरवाज़ा खोलकर अंदर घुस गया। फिर डाली, डॉली और उसके बाद सोनल अंदर गए। टाइगर और लाखन भी अंदर आ गए थे। लाखन ने एक ताक में रखे पीतल के बड़े सारे दीपक को पूरे चक्कर में घुमा दिया। सामने दीवार में पत्थर की एक सिल हटती चली गई। दीवार में अब एक अलमारी नज़र आ रही थी। सबने देखा, सोने की मूर्ति उसमें रखी चमक रही थी। तभी टाइगर ने अपने साथियों को संकेत किया। मोहित ने टॉर्च बुझा दी और उसी क्षण सभी ज़मीन पर लेट गए। लाखन ने झपट कर मूर्ति बगल में दबाई, पलटकर दरवाजे की तरफ़ कूदा। उसी समय टाइगर ने टंगड़ी मार दी। वो रेंग कर दरवाजे तक पहुँच गया था। लाखन धड़ाम से औंधे मुँह गिरा। चेन गन उसके हाथ से छूट गई। टाइगर उछला और लाखन की पेट पर जा बैठा। डॉली ने चेन गन लपक ली थी। मोहित ने टॉर्च जला दी थी। रोशनी में सबने देखा, बाजी पलट चुकी थी।
डाकुओं के साथ साथ मूर्ति चोर भी पकड़ा जा चुका था। तभी बाहर पिस्टल से छूटने वाली गोलियों की शाय शाय सुनाई थी। सिग्नल थे, आशंका में आग की धार की तरह छूटने वाले सिग्नल। पुलिस फोर्स आ गई, डॉली ने खुश होकर कहा और लाखन की ओर मुड़कर बोली, डाकू अंकल, तुम्हें दुल्हा बनाने के लिए बारात आ गई है, उठ जाओ अब। टाइगर ने उसे छोड़ दिया। लाखन उठ खड़ा हुआ। लाओ, मूर्ति और हथियारों वाला झोला मुझे दो, टाइगर ने गुर्राकर कहा। लाखन ने चुपचाप सब दे दिया। तभी बाहर माइक पर चेतावनियां सुनाई पड़ने लगी। वे चारों लाखन को वहीं बंद करके बाहर आ गए। अगले दिन के अखबारों में फोर टाइगर्स के नए कारनामे को धूम मच गई। विशेष संस्करण निकाले गए। प्रेस के लोग कुछ तो फोर्स के साथ ही आए थे, कुछ खबर लगते ही पहुंच गए। सुबह होते होते हजारों की संख्या में लोग सोन मंदिर में आने लगे थे। असली मूर्ति के आगे श्रद्धा से सिर झुकाने के बाद वे फोर टाइगर्स को देखने के लिए दौड़ते। एसपी गिरीश ने बच्चों को पच्चीस हजार रुपए सरकार की तरफ से इनाम दिए जाने की घोषणा की तो उत्साह में और भी अनेक लोगों ने उन्हें नकद पुरस्कार देने के लिए कहा। बाई फॉर ये तो डेढ़ लाख रुपए हो गए, सोनल ने कहा। टाइगर खड़ा हो गया और भीड़ के बीच में पहुंच गया। एक पहलवान आदमी ने उसे कंधे पर उठा लिया। कंधे पर बैठा टाइगर गंभीर आवाज में बोला, सबको फोर टाइगर्स की तरफ से जय हिंद। हमें जो डेढ़ लाख रुपए मिलना तय हुए हैं, वे हम शहर से मंदिर तक सड़क निर्माण के लिए देते हैं। आज से सोन मंदिर में दर्शन के लिए आने वाले भक्तों को कोई खतरा नहीं रहा। देवी माँ की जय हो। और टाइगर की घोषणा सुनकर भीड़ नाचने लगी और माँ की शान में भजन गाने लगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं। मुझे और इस कहानी को सुनने के लिए आपका thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखें।